Hello everyone, this is Indra Vikram, welcome to Magnet Brains. आज के वीडियो में शुरू होने वाला है जापान में रिफॉर्मेशन। इसके पहले आपने सिचुएशन जो देखी है, यानी कि जापान का जो पॉलिटिकल सिस्टम है उसमें कैसे फ्यूडल से फिर जो एक नया सिस्टम शुरू हुआ, एक फ्यूडल लॉर्ड का, मतलब एक एक ऐसा पर्सन जो सारे फ्यूडल लॉर्ड्स को रेगुलेट करेगा। तो वो फ्यूडल तो नहीं है, लेकिन हाँ एक आप कह सकते हैं कि एम्परर भी नहीं है और एक ऐसा अथॉरिटी है, एक ऐसा डेजिग्नेशन है जो बड़े लेवल पर रिफॉर्म्स भी करेगा वहाँ पे जापान में, और एम्परर के जस्ट बाद इसको वहाँ पे माना जा रहा है, जिसे हम शोगुन के नाम से जानते हैं। ये परंपरा पूरी जापान में चलती रही, लेकिन लास्ट जो फैमिली थी जिसके बारे में हमारा लास्ट वीडियो है, तोकुगावा फैमिली, इस तोकुगावा फैमिली के हाथ में जब ये परंपरा आई, शोगुन परंपरा, तो वहाँ के जो हेड्स थे, यानी कि जो रूलर था, जो मिलिट्री हेड था, उसने जापान में बहुत सारे ऐसे रिफॉर्म्स किए, बहुत सारे ऐसे administrative, political, social, economic policies को इम्प्लीमेंट किया, जिनकी वजह से आगे जाके रिफॉर्म की रिक्वायरमेंट पड़ी। अच्छा, अब ये जो meiji restoration है, इस वीडियो में हम जो पढ़ेंगे इसमें मैं आपको थोड़े से ग्लिम्प्स दूंगा पिछले आ, हमने जो कुछ भी कहानी पढ़ी है उसके बारे में, यानी जो जो कुछ भी पिछले वीडियोस है उसका एक छोटा सा ग्लिम्प्स रहेगा ताकि वो चीज़ लिंक हो जाए। इसके बाद फिर आपको meiji restoration के बारे में बताना शुरू करूंगा कि वास्तविकता में meiji restoration था क्या। तो जापान में बड़े लेवल पर ट्रांसफॉर्मेशंस होने वाले हैं, ठीक है। जापान बहुत बड़े लेवल पर परिवर्तनों से गुजरने लगा है। आपने पिछले वीडियोस में वो सारी कहानी देख ली है जब meiji restoration के पहले जापान की क्या स्थिति थी। अभी इस वीडियो में भी मैं आपको थोड़ा सा रिकॉल करवाऊंगा कि meiji restoration के पहले जापान में क्या सिचुएशन थी और meiji restoration है क्या। तो एग्जैक्टली अगर मैं शुरुआत में आपको बहुत एक आइडिया दे दूं, बहुत कंसाइज आइडिया दे दूं कि meiji restoration है क्या, तो देखो <clears throat> Meiji restoration was simply a kind of transformation, एक बड़े लेवल पर बदलाव, एक बड़े लेवल पर ट्रांसफॉर्मेशन है। ये ट्रांसफॉर्मेशन में क्या चीजें इंक्लूड है? दो चीजें इंक्लूड है। पहला कि वेस्टर्न मॉडल जो है जापान में उसको एम्बाइब किया गया, यानी जापान का ट्रांसफॉर्मेशन किया गया, और transformation was on the based on western model. Transformation was based on western model and at the same time Japanese traditions were also kept alive. Japanese traditions को भी जिंदा रखा गया, जापानीज ट्रेडिशंस को भी बनाए रखा गया। तो वेस्टर्न मॉडल और जापानीज ट्रेडिशंस को मिला दिया जाए तो उसी ट्रांसफॉर्मेशन को हम meiji restoration कहते हैं। क्लियर है?
जापान में होने वाले बड़े लेवल पर परिवर्तन जो थे तोकुगावा फैमिली के दौरान, इन्होंने उस समय का जो सम्राट है जापान का, एक <clears throat> चौदह साल का लड़का जिसका नाम था मुत्सुहितो, उसको बाद में मेजी नाम से सम्राट बनाया गया। और ये मेजी या मुत्सुहितो बड़े लेवल पर जो आ, उसकी काउंसिल है, समुराई का एक ग्रुप है जो उसको गाइड करता था, जो उसको हमेशा एडवाइस देता था, तो उसके हेल्प से बड़े लेवल पर रिफॉर्म्स करेगा और इसी को हम meiji restoration कहते हैं। meiji restoration ने जापान को एक ऐसे देश के <clears throat> तौर पर उस दौरान खड़ा किया, उस उस दौरान स्थापित किया जो एक विकसित देश है। आज के डेट में अगर जापान विकसित है तो आप कह सकते हैं कि इसके पीछे सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है वो इन्हीं दौर का है। इसी समय जब जापान ने अपने लेवल में एडवांसमेंट्स किए, बाहर की जो सिचुएशन थी उसको समझा। बाहर के सिचुएशन का मतलब है उस दौरान जो एक्सटर्नल प्रॉब्लम्स चल रही थी एशिया में, बड़े लेवल पर जो कॉलोनाइजेशन का दौर चल रहा था एशिया में, उसको जापान ने बहुत अच्छे से समझा और मॉडर्न इंडस्ट्रियलाइजेशन को अपने अपने यहाँ स्थापित किया धीरे धीरे। ये इंडस्ट्रियलाइजेशन क्यों ज़रूरी था? ये इंडस्ट्रियलाइजेशन इसलिए ज़रूरी था क्योंकि वो, जैसा मैंने कहा ना, उस समय की परिस्थिति ऐसी थी, उस समय का जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट चल रहा था, उस पॉलिटिकल डेवलपमेंट में जापान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि वो इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जाए। आप कह सकते हैं कि जापान के साथ वहाँ पे एक फॉर्चुनेट इवेंट है ये कि वहाँ के लोग उस पॉलिटिकल चेंज को समझ रहे हैं। एक्सटर्नल और इंटरनल चैलेंजेस को समझने के बाद बड़े लेवल पर रिफॉर्म्स करने के लिए तैयार हो रहे हैं। अब आप इसे कुछ भी माने, चाइना में भी बड़े लेवल पर चीज़ें चलेंगी आगे। हम जब जापान खत्म होगा तो उसके बाद चाइना पे भी जाएंगे और देखोगे आपकी चाइना ने कैसे बड़े लेवल पर चीज़ों को बदला है ना। वहीं पर भारत जैसे बड़े देश हैं जहां पर because of lack of that vision हमें कई सालों की गुलामी झेलनी पड़ी। जापान उस खतरे की आहट को बहुत अच्छे से पहचान रहा था। भारत जैसे देशों के साथ जो जो चीज़ें हो रही थी, जो एक्टिविटीज़ हो रही थी, जो कॉलोनाइजेशन हो रहा था भारत में, जो एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, उसको बहुत अच्छे से पहचान रहा था जापान। और इसी के चलते जापान ने आधुनिकीकरण करना शुरू किया ताकि वो <clears throat> एक बड़ा आर्थिक और मिलिट्री पावर बन सके। It can become a military and economic power, क्योंकि जापान को पता चल गया है कि बिना इंडस्ट्रियलाइजेशन के इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी उस लेवल पर संभव नहीं है, और साथ साथ अगर हम मॉडर्नाइजेशन नहीं करेंगे तो मॉडर्नाइजेशन के अब्सेंस में हम पिछड़ जाएंगे और ये हमारे कॉलोनाइजेशन का रास्ता भी खुल जाएगा। तो क्या क्या इवेंट हुए, कैसी कैसी चीज़ें हुई, वो सब कुछ ये तो मैंने आपको एसेंस बता दिया meiji restoration का। अब हम पूरी कहानी को डिटेल से समझते हैं। यानी अगर आपसे कोई पूछे कि meiji restoration था क्या, तो you can simply say that It was the transformation of Japan which was based on the Western model and the Japanese tradition. Very simple. Japan started modernize itself, modernizing itself so that it can become a rival of uh, the European nations. Okay. आप ये भी कह सकते हैं कि Japan started industrializing itself so that it can become <clears throat> rival of European nations. ठीक है, and at the same time it can avoid its colonization, ताकि वो साथ साथ अपने औपनिवेशीकरण को भी अवॉइड कर सके, औपनिवेशीकरण की स्थिति ना बनने दी जाए। तो आपको मैं मैंने कहा कि थोड़ा सा पीछे लेके चलूंगा, तो चलिए वहां से हम सीरीज ऑफ इवेंट्स को बहुत डिटेल में नहीं, लेकिन ऐसे सीरीज ऑफ इवेंट्स जिन्होंने meiji restoration तक की घटनाओं को आप कह सकते हैं कि एक थ्रस्ट दिया, meiji restoration को एक तरीके से बड़ा थ्रस्ट दिया, तो वो ये घटनाएं हैं एटीन इलेवन एटीन फाइव से 1868 तक। ये वो टाइम पीरियड है, आपको भी बहुत अच्छे से पता है, जब जापान के पॉलिटिकल सिस्टम में एक मिलिट्री डिक्टेटर, एक मिलिट्री डेजिग्नेशन जो है ये डोमिनेटेड है। ठीक है, एक मिलिट्री डिक्टेटर जो है ये डोमिनेटेड है और इसका नाम था shogun. So from 1185 to 1868 there was a person known as <clears throat> uh, not exactly a person, there was a designation, okay, which was controlling the whole Japan, ठीक है, और ये एम्परर के जस्ट सबॉर्डिनेट था, एम्परर के जस्ट बाद था, इवन एम्परर की सारी शक्ति, क्योंकि एम्परर को क्या माना जाता था, एम्परर एक डिवाइन फिगर हो गया। अब वो इतना डिवाइन हो गया, इतनी डिविनिटी इस लेवल पर उसके साथ जुड़ गई कि वो common activities, common administration, common लोगों से मिलना ही नहीं चाहेगा। समझ रहे हैं, मतलब वो चाहेगा नहीं चाहेगा, लेकिन एक सिस्टम इस तरीके से बन गया जिस सिस्टम में एक किंग जो है वो सेरेमोनियल, एम्परर जो है, सम्राट जो है वो सेरेमोनियल हो गया, औपचारिक हो गया, और वास्तविक काम जो है उसके मातहत लोग करने लग गए। और सबसे बड़ा पावरफुल जो एक व्यक्ति होता था या जो एक डेजिग्नेशन पोस्ट होती थी उसका नाम था शोगुन। सो 1185 से 1868 तक ये डोमिनेटेड रहे वहां पर, ठीक है। और उस समय वास्तविक सम्राट के पास बहुत कम शक्तियां होती थी। बहुत कम शक्तियां होने का मतलब यहां पर यह नहीं कि जानबूझकर कोई ऐसी संधि हुई हो, कोई ऐसी ट्रीटी हुई हो या कुछ ऐसा सिचुएशन हुआ हो जिसकी वजह से जापान के जो एम्परर की शक्तियां हैं उससे उसको डिप्राइव किया गया हो, नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। Emperor was not deprived of his power, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। यहां पर एम्परर एक्चुअली जानबूझ के इस सिस्टम में अपना एक आप कह सकते हैं कि <clears throat> सहमति दे रहा है, ठीक है। तो जापान के सम्राट की सहमति से ये चीज चल रही है कि वहां पर जो शोगुनात <clears throat> है, यानी जो शोगुन परंपरा है वो डोमिनेटेड है जापान की पॉलिटिक्स में, क्लियर है। इन शोगुन लोगों ने, इन शोगुनात परंपरा के लोगों ने जापान को उस समय <clears throat> regulate करने के लिए छोटे छोटे एरियाज में, छोटे छोटे पॉलिटिकल रीजन्स में डिवाइड किया हुआ था, जिन्हें हम दाइमो कहते थे। क्लियर है। डिफरेंट रीजन्स को डिवाइड किया हुआ था, जिन्हें दाइमो कहते थे, और यहाँ पर फ्यूडल लॉर्ड्स होते थे। इन फ्यूडल लॉर्ड्स के थ्रू हमारा जो जापान होता था ये रूल होता था। ये उस समय की सिचुएशन हो गई, क्लियर है। अब <clears throat> ये दाइमो भी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी हो गए, दाइमो भी एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज हो गए, क्लियर है। और इनको मिलिट्री हेल्प देने के लिए यहां पर एक और विंग होती थी जिसका नाम है सामुराई। और इस तरीके से दाइमो और samurai they were actually you know managing और administering the particular territory. Samurai आपको पिछले एपिसोड्स में, पिछले वीडियोस में पता चल गया कि समुराई क्या होते थे, उनका बेसिकली क्या इनसे लेना देना होता था, वो सब कुछ। यहाँ एक सिंपली एक रिकॉल हो रहा है, ठीक है। <clears throat> समुराई एजुकेटेड मिलिट्री क्लास होते थे, ठीक है, जिनको इनकी सर्विस के बदले ज़मीनें वगैरह दी जाती थी और ये वहाँ पर अपनी मिलिट्री सर्विसेज देते थे दाइमो को। तो ये एक्टिविटीज़ वहाँ पे इस तरीके से एक फ्यूडल व्यवस्था चल रही। तो जापान अभी फ्यूडल स्टेज में था। अब फ्यूडल स्टेज के दौरान कुछ कॉन्फ्लिक्ट हुए जिनको आपने टोकुगावा फैमिली में देखा कि टोकुगावा फैमिली कैसे आ गई। जब टोकुगावा फैमिली आएगी वहां पर तो आपने देखा कि उन्होंने तीन बड़े लेवल पर रिफॉर्म्स किए। सबसे पहला रिफॉर्म था कि उन्होंने क्या किया कि लगभग 100 सालों तक जो ये अनरेस्ट का पीरियड चल रहा था, लगभग एक सेंचुरी तक, 100 इयर्स तक उस समय फ्यूडल लॉर्ड्स के बीच में वॉर की सिचुएशन चल रही थी। स्पेशली जापान में जो ईस्टर्न जापान है और जो वेस्टर्न जापान है, यहाँ के जो फ्यूडल लॉर्ड्स थे इनके बीच में उस समय बड़े लेवल पर राइवलरीज थी, बड़े लेवल पर यहाँ पर डिस्प्यूट चल रहे थे। और ये Tokugawa family belongs to the eastern clan. अब ईस्टर्न क्लैन जब जीता वहां पे तो इनको कुछ थोड़े साल लगे, 2-3 साल, लेकिन इन्होंने धीरे धीरे कंसोलिडेशन शुरू किया। सबसे पहला कंसोलिडेशन तो यही था कि यार स्थायित्व तो लाया जाए, स्टेबिलिटी लाई जाए। उसके लिए आपने देख लिया पिछले वीडियोस में कि क्या-क्या किया इन लोगों ने, ठीक है। <clears throat> इन्होंने लोकल डायमोस को कैपिटल में रखा, बड़े लेवल पर उनको कंट्रोल किया ताकि इनकी पावर जो है वो ग्रो ना हो और ये वापस एम्बिशियस ना हो, और एम्बिशियसनेस के जरिए, मतलब एम्बिशियसनेस इस लेवल तक नहीं पहुंचनी चाहिए कि ये फिर हमारी अथॉरिटी को वापस से चैलेंज करना शुरू कर दें, ठीक है। 1830, अब देखो ये मैं क्यों बता रहा हूं आपको, क्योंकि इसी दौरान वहां पर जब तोकुगावा फैमिली का पर्टिकुलर वीडियो जो बना हुआ है, तोकुगावा फैमिली में मैंने आपको <clears throat> एक पर्टिकुलर चीज जो कि आगे के डिस्कंटेंट का रीजन बन रही है ना, वो वहां पे डिस्कस नहीं करी थी। क्यों? क्योंकि एक्चुअल में उस समय वहां पे था भी नहीं उसका कंटेक्स्ट। अब meiji restoration में उसका कंटेक्स्ट है, इसलिए हम यहाँ पे उसको डिस्कस कर रहे हैं। तो <clears throat> जापान की फॉरेन पॉलिसी जो है उसको हम नाम देते हैं सोकोकू, ठीक है। जापान की फॉरेन पॉलिसी जो है, जापान की फॉरेन पॉलिसी विदेश नीति को नाम दिया गया सोकोकू। और जापान की फॉरेन पॉलिसी के तहत 1836 में उस समय <clears throat> जो हमारे तोकुगावा फैमिली के लोग हैं, इन्होंने एक पॉलिसी, एक एक्ट, एक लॉ पारित किया जिसका नाम था act of seclusion. Act of seclusion में क्या कहा गया कि उस समय जो कॉलोनाइजेशन की प्रोसेस थी, उस कॉलोनाइजेशन की प्रोसेस को जापान अच्छे से समझ चुका था, इसलिए जापान के कॉलोनाइजेशन को अवॉइड करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेनर्स को जापान के से दूर रखने के लिए, ताकि फॉरेन इन्फ्लुएंस जापान में ना हो, ये अधिनियम लाया गया, ठीक है, कि एक सेक्लूडेड व्यवस्था रहेगी, एकांत में रहेगा जापान, ना तो जापान में फॉरेनर्स का <clears throat> आना अलाउ है, ना तो बड़े लेवल पर हम इनकमिंग अलाउ करेंगे और ना ही बड़े लेवल पर आउटगोइंग, मतलब जापान के बाहर भी बहुत सारे बड़े पैमाने के लोग नहीं जा सकते। अगर जापान से बाहर किसी को जाना भी है कुछ विशेष कार्यों से, पढ़ाई से रिलेटेड या मान लीजिए किसी और पर्पज से, तो उसको <clears throat> government से अप्रूवल लेना होगा और गवर्नमेंट के अप्रूवल के बाद ही वो फिर जापान से बाहर जा सकता है। तो ये एक्ट ऑफ सेक्लूजन जो है ये जापान की इकोनॉमी को कुछ समय के लिए तो सपोर्ट भी करेगा, ऐसी बात नहीं। और ऐसा नहीं था कि फॉरेनर्स नहीं थे, ये जो आपकी सदर्न प्रोविंस है जैसे नागासाकी वगैरह वाले जो इलाका है, ठीक है, यहाँ पे बड़े लेवल पर पोर्ट्स थे और यहाँ पर डच कंपनीज हो गई, ठीक है, जैसे हॉलैंड के साथ इनका व्यापार चल रहा था तो वो जो कंपनीज हो गई उनको अलाउ किया हुआ था इन्होंने। चाइनीज के साथ खुद लोग खुद भी व्यापार करते थे बड़े पैमाने पर, कोरिया के साथ इनका व्यापार बड़े पैमाने पर होता ही था। तो ऐसा नहीं था कि पूरी तरीके से ये बंद था, लेकिन एक्ट ऑफ सेक्लूजन का मतलब है कि हम यूरोपियंस को बहुत लिमिटेड लेवल पर एक्सेस देंगे और हमें अपने जो कंट्री है उसको बचाना है, क्योंकि अब सिचुएशन क्या है अभी आप समझोगे और अच्छे से, है ना, इसको अभी डिटेल पूरा meiji restoration इसी के ऊपर तो बेस्ड ही है। तो एक्ट ऑफ सेक्लूशन जो है 1836 में पारित किया गया और एक्ट ऑफ सेक्लूशन जो है it was the base of Japanese foreign policy. उस समय जापान की विदेश नीति फॉरेन पॉलिसी का जो सबसे बड़ा पिलर है ना, that was sokuku, that was act of seclusion. Sakoku was basically the common term for the foreign policy of Japan. अब जापान के पास एक बड़ा दुर्भाग्य, बड़ा अनफॉर्चुनेट इवेंट जो है वो पास आया, और वो अनफॉर्चुनेट इवेंट था जुलाई 8 1853 में। जुलाई 8, एट्थ ऑफ जुलाई 1853 में क्या हुआ कि <clears throat> America में उस समय प्रेसिडेंट था फिलमोर। तो अमेरिका के प्रेसिडेंट फिलमोर ने यह सोचा कि यार देखो, इस समय अभी जापान के साथ ट्रेड रिलेशन जरूरी है और अब जापान जिस हिसाब से अपने आप को क्लोज करके रखे हुए है तो उससे हमारी सारी प्रॉब्लम्स जो है वो और बढ़ रही हैं, क्लियर। इसलिए जापान का जो फॉरेन पॉलिसी उसको चेंज कराना चाहिए। और फिलमोर ने एक naval authority commodore Matthew Perry, ठीक है, अमेरिकन नेवल शिप के साथ में, अमेरिकन नेवल शिप के साथ में अपने एक शीर्ष अधिकारी, अपने एक टॉप लेवल के ऑफिसर जिसका नाम था कमांडर मैथ्यू पेरी, ठीक है, तो मैथ्यू पेरी जो है मैथ्यू पेरी। मैथ्यू पेरी को भेजा गया। मैथ्यू पेरी काफ़ी इन मामलों में स्पेशली अपने जो डिप्लोमेटिक स्किल्स थी उसकी वो काफ़ी अच्छी थी, इसलिए मैथ्यू पेरी को इस समय इस कैंपेन में भेजा गया। और <clears throat> इसका बेसिकली जो एम था वो ये था, प्रेसिडेंट फिलमोर ने इसको ये कहा था कि देखो ऐसा है कि तुम्हें किसी भी लेवल पर जापान की फॉरेन पॉलिसी जो पिछले दो तीन सालों से, जो 200 सालों से 250 सालों से जो फॉरेन पॉलिसी सोकोकू चली आ रही, एक्ट ऑफ सेक्लूजन है, इसको ब्रेक कराना है और जापानीज को समझाना है कि वो अपने हार्बर्स, अपने बंदरगाहों को हमारे लिए खोलें और हमारा कॉन्सुलेट, हमारी एम्बेसी स्थापित करें और हमें वहाँ ज़मीनें दें, हमें वहाँ प्रॉपर एरिया दें ट्रेड करने के लिए और हमारे साथ रिलेशन स्टैब्लिश करें। ना माने, ना समझे अगर जापान, ठीक है, ये समझाने पे अगर बात नहीं हो तो अगर आपको कुछ डराना धमकाना पड़े तो आप वो भी करिए। किसी भी हाल में बाय हुक बाय क्रुक आपको जापान की फॉरेन पॉलिसी में चेंजेस लेके आना है और जापान के साथ में अब जब आप लौट के आओ तो <clears throat> trade relation स्थापित हो, हो जाने चाहिए। मैथ्यू पेरी ने प्रेसिडेंट के इस ऑर्डर को इंप्लीमेंट करने के लिए पूरा अपना डिटर्मिनेशन बना लिया। मैथ्यू पेरी जब आया तो एट्थ ऑफ जुलाई 1853 मैथ्यू पेरी जो है वो <clears throat> जो कैपिटल है, है ना, वहां पे एक एक बंदरगाह हुआ करता था, वहां पे वहां पे हार्बर किया अपना जो शिप है, है ना, उस शिप को बहुत फेमस शिप है, ब्लैक शिप कहा जाता है। मैथ्यू पेरी का जो जहाज था वो ब्लैक कलर का था, ठीक है, तो इसे ब्लैक शिप नाम दिया गया। ये ब्लैक शिप वहां एंकर करेगा और इस तरीके से पहले तो जापानीज अथॉरिटी इनको सीधे कह देंगे कि देखो ऐसा है, ये टोक्यो पे आने की जरूरत नहीं है, आप सीधे निकल जाओ नागासाकी और वहां पे जाओ, वहां से बातचीत करेंगे जो भी होगी। लेकिन मैथ्यू पेरी ने कहा कि देखो भाई साहब ऐसा है कि हम आपकी बात सुनने नहीं आए हैं, हम अपनी बात सुनाने आए हैं आपको, और आप हमारी बात को सुनिए, ठीक है। हमारी बात यह है कि ये लेटर है, ये लेटर हमारे प्रेसिडेंट फिलमोर का है, इसको लेटर को लीजिए और इस लेटर में ये चीज़ें लिखी हैं, इस लेटर को लीजिए, इसके बाद आप अपने सम्राट से बताइए कि क्या है भाई, सम्राट से मिलाइए, हम उनसे बता दें, मैसेज दे दें अपने प्रेसिडेंट का, और उसके बाद हम चले जाएंगे। चलो, जापान की परंपरा ही ऐसी है। अब आपको पता है जापान में सम्राट को तो सीधे देवता ही माना जाता था, तो इन्होंने कहा देखो ऐसा है कि फॉरेनर्स से जापान के सम्राट का मिलना तो that is like impossible, ये तो असंभव है, no any foreigner can meet Japanese emperor. तो वो सम्राट हैं, he is like a divine divine person, ठीक है, so he is not going to meet you, वो तो मिलेंगे नहीं, कोई भी विदेशी व्यक्ति मिल ही नहीं सकता है उनसे, है ना, असंभव, that is nearly impossible. हाँ तो अपना लेटर दे दो और उस लेटर को हम यहाँ पर जो भी होगा उस पढ़ेंगे, पॉसिबल एक्शन जो भी होगा लिया जाएगा।
अब भाई साहब पहले तो मैथ्यू पेरी को लगा कि ये ठीक है, लेटर दे दूं शायद सबको ठीक ठाक रहेगा, लेकिन बीच में हुआ नहीं। मतलब जैसी बातें मैथ्यू पेरी को लग रही थी गंभीर टाइप की होनी चाहिए वैसी हुई नहीं। तो इसने थोड़ा बहुत क्या है अपना पावर दिखाने के लिए ना, उसने लगभग 72 ब्लैक पॉइंट फायर्स किए, ठीक है, पॉइंट ब्लैक कहते हैं, ब्लैक पॉइंट नहीं। सो पॉइंट ब्लैक मतलब खाली हवाई fire, so point blank fires किए, लगभग बहत्तर फायर किए, और ये दिखाए कि देखो ऐसा है, ये फायर जो है वो तुम्हारे ऊपर भी किया जा सकता है। अभी हम जहाँ पागल नहीं थे जो हमने हवाई गोले दागे हैं, ठीक है, ये जो है वो बड़े बड़े तुम्हारे जो शेप ऑफ यहाँ पे लगे हैं और तुम्हारे जो एरियाज यहाँ पे कमर्शियल एक्टिविटीज कर रहे हैं ना, इनके ऊपर भी दागे जा सकते हैं। और हम तो तैयार हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं, हम लड़ने के लिए आए ही हैं। तो हमें चाहिए आपके यहाँ एक बेस, एक पोर्ट जहां से हम ट्रेड कर सकें प्रॉपर तरीके से, ठीक है। कॉन्सुलेट, एम्बेसी स्थापित करिए, हमारे साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन, मतलब आप हमारे साथ जबरदस्ती रिलेशनशिप स्थापित करिए, ये मैथ्यू पेरी का कहना था। मैथ्यू पेरी ने कहा कि ये लेटर है, इसको पकड़ो, इसको पढ़ो और हम मैं साल भर के अंदर आऊंगा। अब उस समय जल्दी जल्दी होता भी नहीं था, ठीक है, मैं साल भर के अंदर आऊंगा, मुझे इसका पॉजिटिव रिस्पॉन्स चाहिए। ऐसा कह के मैथ्यू पेरी आगे निकल गया, ठीक है। <clears throat> बाद में कुछ महीनों में, वो साल भर क्या कुछ महीनों में फिर वापस आ गया, और ये जानबूझ के आया था प्रेशर बनाने के पॉइंट ऑफ व्यू से। ज्यादा टाइम लगाएंगे तो ठीक, अब और जल्दी पहुंचेंगे तो थोड़ा सा और प्रेशर बनेगा, वैसे ही थोड़ा सा गोले वोले दाग के आए तो इनको टेंशन तो है ही सही। ये एक ऐसी सिचुएशन थी जिसको तोकुगावा फैमिली हैंडल नहीं कर पा रही थी, वो इनडिसिसिव कंडीशन में थे, निर्णय नहीं लिया जा पा रहा था कि अब करना क्या चाहिए, क्योंकि एक तरफ एक्ट ऑफ सेक्लूजन भी है, दूसरी तरफ ये सिचुएशन भी है कि हम अपने आप को कॉलोनाइज नहीं होने देना चाहते। लेकिन ये एक खुला खतरा था आपके दरवाजे पर, जहां पर आपका एक ऐसा एक एक ऐसा देश था जो आपके सामने खड़ा था, एक ऐसा आप आपके सामने व्यापारी जो व्यापार करने के लिए खड़ा था, और एक हाथ में उसके आप कह दें मतलब तलवार, गोले, बम, ये सारी चीजें, और दूसरे हाथ में एक <clears throat> पत्र है कि ये पत्र, और वो पत्र भी क्या, पत्र जो है वो खुला एक आदेश था, पत्र में कोई ऐसी चीज नहीं थी, उस लेटर में कोई ऐसी चीज नहीं थी जो एक रिक्वेस्ट हो कि देखो ऐसा कर लो, वो पत्र भी एक खुला धमकी तरह था, है ना, that was a open warning. अब ऐसे सिचुएशन में जब मैथ्यू पेरी जल्दी से वापस आ गया तो जापानीज के ऊपर और प्रेशर बिल्टअप हो गया, और इसी को लेके यहां पर <clears throat> treaty sign होगी जिसे हम कन्वेंशन ऑफ कनागावा कहते हैं, ध्यान रखिएगा। So United States of America force Japan to sign a treaty, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इस ट्रीटी को जिसे हम कन्वेंशन ऑफ कनागावा, अभी आगे मैं नाम लूंगा उसका क्योंकि उसका जिक्र आएगा, या फिर इस ट्रीटी को यूएस जापानीज फ्रेंडशिप ट्रीटी या पीस ट्रीटी कहते हैं, actually US Japanese peace treaty के नाम से भी जाना जाता है। चलिए, इस ट्रीटी के through United States of America ने जापान को फोर्स किया और जापान मजबूरी में ये ट्रीटी साइन करेगा, ठीक है। तोकुगावा फैमिली के ही ऑब्वियस बात है अथॉरिटीज इसको साइन करेंगे क्योंकि वही इस समय शोगुन है। So according to the treaty Now the Japan would permit and open diplomatic relations with United States of America. तो इस तरीके से यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो है वो सफल होगा अपने ट्रेडिंग रिलेशंस स्थापित करने के लिए किसके साथ, जापान के साथ। <clears throat> अब अमेरिका को इतना इंटरेस्ट क्यों आ रहा था, अमेरिका को क्यों करना था? एक्चुअली देखो आज के डेट में आप बड़े लेवल पर सुन चुके हैं कि पैसिफिक में यूनाइटेड स्टेट्स का जो है वो इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है, है ना, और पैसिफिक को लेके जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है वो काफ़ी अलर्ट भी रहता है। ये आज की बात नहीं, ये बहुत पहले की बात है। इनके बीच में ये जो है ना इक्वेशंस हैं बहुत पहले बन चुके हैं। Indian Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean में तो अब धीरे धीरे इंटरेस्ट बढ़ रहा है और क्वाड फॉर्म किया चाइना ने, यूएस, इंडिया, जापान और <clears throat> ऑस्ट्रेलिया ने, ताकि आपके चाइना को कंटेन किया जा सके। तो उसी तरीके से उस समय भी पैसिफिक को लेकर, पैसिफिक ओशन के रिसोर्सेज और पैसिफिक के एरियाज को लेकर थोड़ा सा टसल होता रहता था। अब यहां पर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का चाइना के साथ जो व्यापार होता था, ये इस व्यापार में रास्ता तो वही जाएगा। अब आप मैप देखोगे ना तो मैप में आपको United United States of America सीधे पैसिफिक ओशन से होता हुआ आएगा और <clears throat> यहां से चला जाएगा। तो जापान एक बहुत इंपॉर्टेंट रूट पे पड़ता था, क्लियर है। अब वहां से जब एक लंबे चौड़े रास्ते को पार करते हुए शिप आएंगे तो एक सबसे इंपॉर्टेंट ये हो गया कि वो एक ट्रेडिंग रूट, उस ट्रेडिंग रूट में अब उनको क्या चाहिए था, उनको चाहिए था कि यार इनका कुछ एक <clears throat> रेस्ट करने का एक पॉइंट बन जाए, एक पोर्ट मिल जाए यहाँ पर, ठीक है। साथ साथ आ, इनके जो शिप्स हैं उनको रिफ्यूल करने के लिए भी आ, एक स्टेशन मिल जाए, रिफ्यूलिंग स्टेशन मिल जाए। दूसरी चीज, <clears throat> अब जापान को भी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एक major market, that is market, एक मार्केट के तौर पर देख रहा था। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को लग रहा था कि Japan is also good market, big market, तो क्यों ना यहां पे भी हम अपनी चीजों को सेल करना शुरू करें ना, अब ये भी जरूरी है। और उस समय का ट्रेड कन्वेंशन जो है, या उस समय के हिसाब से उस समय जो परंपरा चल रही थी, आपने देखा बड़े लेवल पर कॉलोनाइजेशन चल ही रहा बड़े बड़े देशों का, तो किसी भी देश को फोर्स करना है कोई, मतलब आप कह सकते हैं कि ये एक उनके हिसाब से मानना था कि भाई इंटरनेशनल ट्रेड जो है उसको कैरी करने के लिए, उसको अच्छे से चलाने के लिए <clears throat> हर देश का उसमें इन्वॉल्व होना जरूरी है। कोई भी देश मना नहीं कर सकता है कि यार नहीं हम ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है ना। ये जो डब्ल्यू टू ओ और बाद में <clears throat> जो आपका general agreement on trade and tariff और सब ये सब ये सब बना है ना, ये इसकी बहुत बेसिक जो फाउंडेशन है ना वो इन्हीं फिलोसफी से यहाँ से आती है।
तो पैसिफिक जो है, इस पैसिफिक में यूनाइटेड स्टेट्स के जो इंटरेस्ट थे उनको सॉल्व करने के लिए उसको जापान चाहिए था। और जापान में अगर वही एक्ट ऑफ सेक्लूजन बना रहेगा ना, वही सेक्लूजन वाली पॉलिसी बनी रहेगी, तो कभी भी अमेरिकन को एंट्री का मौका ही नहीं मिलेगा, क्योंकि जापान जिनसे चाहता था उनसे बहुत अच्छे से ट्रेड कर लेता था, बाहर वालों को अंदर आने की कोई अनुमति नहीं होती थी। जापान की गवर्नमेंट जिससे चाहेगी वो जिस तरीके से डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाना चाहे वो बना सकती है बहुत अच्छे से। अब अमेरिका चाहता था कि यार ऐसे कैसे कि तुम्हारा जिससे मानो तुम रखो, ऐसा नहीं होता, ठीक है, हम जो चाहेंगे वो भी होगा, और चूंकि तुम इस एरिया में हो और हमें तुम्हारी रिक्वायरमेंट है इस तरीके से, है ना, इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसलिए अब उन रिक्वायरमेंट्स को पूरी करने के लिए तुम अपने इन लॉज को चेंज करो। क्लियर है? मैथ्यू पेरी का आना जापान में, ठीक है, एक बहुत बड़ा, एक आप कह सकते हैं कि एक ऐसा इंपॉर्टेंट इवेंट था जिसका जापान की पॉलिटिक्स में बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। मैथ्यू पेरी के आने से जापान की राजनीति में हलचल मच गई। इट वाज लाइक अर्थक्वेक आ गया, भूचाल आ गया वहां पे, ठीक है। क्यों? क्योंकि पहली बार कोई एक पावरफुल नेशन जो है, या मैं कह दूं क्योंकि जापान जो अपने आप को थोड़ा सा मॉडर्नाइज, मतलब मॉडर्नाइज नहीं लेकिन हाँ अपने आप को एक पावरफुल कंट्री मान ही रहा था, एटलीस्ट एशिया में, ईस्ट एशिया में तो था ही, इसमें कोई डाउट भी नहीं है। तो पहली बार उसको एक बड़ा सेटबैक लग रहा है किसी कंट्री से, और उस कंट्री के दबाव में आके उसको अपनी पॉलिसीज को चेंज करना पड़ रहा है। तो जापान की राजनीति में इसको बहुत अच्छा नहीं माना गया, इसको माना गया एक ह्यूमिलिएशन की तरह ही लिया गया ना। और इसको आप कह सकते हैं कि भाई ये जो तोकुगावा लोग हैं ये नहीं चला पा रहे हैं सरकार को, एक ऐसा माइंडसेट क्रिएट होना शुरू हो गया वहां पे। क्लियर है? अब जापान बहुत तेजी से सतर्क होकर काम कर रहा था। क्यों? क्योंकि जापान को पता था कि देखो we are not in the situation to fight war with the country like United States of America at that time, specially Tokugawa परिवार, तोकुगावा फैमिली के जो लोग थे जो उस समय शोगुन के डेजिग्नेशन पर थे, उनको बहुत अच्छे से पता था कि अगर हम इस कॉन्फ्लिक्ट को अवॉइड नहीं कर पा रहे, अगर हम इस कॉन्फ्लिक्ट को यहां पर खत्म नहीं कर पा रहे हैं, तो मान के चले यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो है, यूएसए जो है, वो जो बातें कह रहा है, यानी वॉर लाइक सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी, है ना, तो ये सच में हो जाएगी। और अगर वॉर लाइक सिचुएशन क्रिएट होगी तो that would be a very great, you know, very big setback for Japan. तो जापान के लिए बड़ा सेटबैक होगा। इसलिए अब यहां पर तोकुगावा के अगेंस्ट में रिवॉल्ट होने शुरू हो गए। तोकुगावा के खासकर इवन बहुत सारे ऐसे लोग थे जो खुद तोकुगावा के बसाए हुए लोग थे, मतलब बहुत सारे ऐसे समुराइज, बहुत सारे ऐसे क्लैरिकल स्टाफ, बहुत सारे ऐसा ऑफिसर स्टाफ जो खुद तोकुगावा का बसाया हुआ था, हालांकि वो लोअर लेवल पर था।
उनमें से ही बहुत सारे लोग, और इसके अलावा एक अलग फैक्शन जो था जो कि तोकुगावा के हमेशा ऑपोजिट पे रहता ही था, इन लोगों ने भी क्या कहना शुरू कर दिया, इन, इन लोगों ने भी कहा कि <clears throat> यार ये जो है ये फॉरेनर्स को अलाउ किया जा रहा है और इस तरीके से ये तो सब गड़बड़ हो जाएगा, फॉरेनर्स को जो है वो जापानीज पोर्ट दे दिए गए हैं और ऐसे में सिचुएशन ये हो जाएगी कि फिर वो तो हमारे इकोनॉमिक, इकोनॉमी जो है उसको धीरे धीरे वैसे ही कंट्रोल करेंगे जैसे इंडिया में हो रहा है और जैसा चाइना में चल रहा है, ठीक है। तो जापान को भी शोगुन जो है वो कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, शोगुन के हाथ में नहीं रहेगा, ध्यान रखिएगा। और इस तरीके से विद्रोह होने शुरू हो गए। इन विद्रोहों में जापानीज जो जिन पोर्ट्स पर ये फॉरेनर्स आए थे, इन फॉरेनर्स के ऊपर अटैक किए गए, क्लियर है। इन जापानीज पोर्ट के ऊपर बहुत सारे जो सामान वगैरह थे उनको उनको डिस्ट्रॉय कर दिया गया, कुछ बोट्स को सिंक कर दिया गया, ठीक है। और लोकल लेवल पर जो अपराइजिंग हो रही थी, इस लोकल लेवल की अपराइजिंग में शोगुन को हटाने की बात शुरू हो गई। यानी ये <clears throat> ये जो शोगुनाट्स हैं, स्पेशली जो हमारे तोकुगावा फैमिली के लोग हैं, इनको यहाँ से हटाना चाहिए, इनको यहाँ से अब रिप्लेस करना चाहिए, क्योंकि ये जो तोकुगावा शोगुन है, they are not able to manage this Japanese political system. अचानक से आप देखोगे जापान में एक नई हवा चलने लग गई। ये नई हवा क्या थी? इस नई हवा में, इस नए सिस्टम में एम्परर वापस से इंपॉर्टेंट होने लगा। अभी तक जो एम्परर जिसको बहुत ज्यादा पॉलिटिकल टर्म्स में देखोगे बहुत ज्यादा इन्वॉल्व नहीं देखा गया था, बहुत कम राजनीतिक शक्तियां थी उसके पास एक तरीके से, लेकिन अचानक से वो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ये जो शोगुन व्यवस्था चल रही थी, ठीक है, ये जो शोगुनात सिस्टम चल रहा था, इस सिस्टम में अब लोग फॉल्ट देख रहे थे, लेकिन उन्हें अल्टरनेटिव तो मिला नहीं था। अब उस अल्टरनेटिव में उन्होंने जो है वो ये वापस से एक <clears throat> मूवमेंट चलाना शुरू किया, जिस मूवमेंट में उन्होंने एम्परर को सेंटर में रख दिया कि सम्राट जो है वही महान है और बाकी सब ऐसे ही, सम्राट के अलावा और कोई मैनेज कर नहीं सकता ऐसे सिचुएशन को, क्योंकि ये सबसे बड़ा पॉलिटिकल टर्मोइल था जापान में। ये बहुत बड़ा राजनीतिक एक, एक देखोगे तो मोड़ था, क्योंकि ये जापान की जो सोवरेंटी थी, ये जापान की जो इंडिपेंडेंस थी, उसके लिए खतरा था और जापानीज इसको बहुत अच्छे से पहचान रहे थे, बहुत अच्छे से समझ रहे थे। देखो ये होता है विजन। <clears throat> इंडिया में जब ब्रिटिशर्स आ रहे हैं तो इंडिया में आपका सेवनटीन्थ बैटल ऑफ प्लासी की बात कर दूं मैं, थोड़ा सा थोड़ा सा लीक से हट रहा हूं यहाँ पे, बट फिर भी वो एक जरूरी यहाँ पे समझना है ना। 1757 बैटल ऑफ प्लासी, 1764 बैटल ऑफ बक्सर की बात करी हमने। तो प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध, ये स्पेशली बक्सर का युद्ध ऐसा टर्निंग पॉइंट था जिसके बाद स्पेशली रेवेन्यू राइट्स मिल गया ब्रिटिशर्स को।
तो देखो 1600 से लेके जब से कंपनी बनी 1600 से लेके आप देखो फिर भी 100 सालों तक यहाँ वहाँ तमाम जगहों पर काम की। और उसके अलावा अमेरिकन कॉन्टिनेंट की बात कर लूँ मैं, है ना, अफ्रीका के साथ सिचुएशन देख ही रहे थे आप, तो फिर भी भारत के लोग एक अवेयरनेस नहीं फैला पाए। इसका रीज़न क्या रहा होगा? इसका रीज़न यही हो सकता है कि या तो वो इंटरनेशनल ऑर्डर या इंटरनेशनल अफेयर्स के प्रति बिल्कुल भी मतलब <clears throat> जाने दो, जो हो रहा है देखा जाएगा, है ना, या फिर आप कह देंगे लैक ऑफ विजन था उनमें, बिल्कुल भी दूरदर्शिता नहीं थी। तो ब्रिटिशर्स के नेचर को वो बिल्कुल भी समझ नहीं पाए। इवन आप देखेंगे जब इंडिया में भी डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी चल रही है, उस दौरान डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी में आप देखेंगे कि ब्रिटिशर्स एक राजा को साइड लेता है और दूसरे राजा के साथ लड़ता है और फिर वापस आता है तो उसी के साथ में जहां कुछ गड़बड़ हुई तो उसको भी निपटा देता है। तो बड़े लेवल पर किसी ने भी वो यूनिटी नहीं दिखाई। भारत भी तो एक देश था, लेकिन शायद वो यूनिटी, वो नेशनलिज्म का कंसेप्ट अभी वो चूंकि इमर्ज हुआ नहीं था, इसलिए हो सकता है यही रीजन रहा हो। बट जापानीज इसको बहुत अच्छे से समझ रहे थे और वो नहीं चाहते थे कि उनकी जो इंडिपेंडेंस है वो ख़त्म हो जाए, इसलिए इस इंडिपेंडेंस को बचाने के लिए बड़े लेवल पर उस समय के पॉलिटिकल सिस्टम के अगेंस्ट में रिवॉल्ट होने शुरू हो गए, विद्रोह होने शुरू हो गए और वापस से एम्परर यानी सम्राट अचानक से re emerge as a important figure, एक बहुत महत्वपूर्ण फिगर के तौर पर इमर्ज होके <clears throat> सिनेरियो में आएगा। क्लियर है? इस समय मैंने कहा ना थोड़ी देर पहले भी जस्ट मैंने समुराइज की बात की थी, तो इस समय वो समुराइज विशेषतः जो इन्हीं के द्वारा अपॉइंट किए गए थे, शोगुन्स के द्वारा अपॉइंट किए गए थे, ठीक है। तो वापस से यही समुराइज जो हैं, खासकर ऐसे समुराइज को कुछ तोकुगावा फैमिली ने बढ़ावा दिया था जो बहुत ज्यादा अच्छी फैमिली से नहीं थे, ठीक है। और इवन उनके उन, उनको जो आप कहते हैं लैंड्स मिली हुई थी, यानी उनका जो एक सोशल स्टेटस था वो भी बहुत अच्छा नहीं था। तो वो अच्छी फैमिली से नहीं आते थे, एक अच्छे सोशल स्टेटस से भी नहीं आते थे, बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं होते थे, बट हाँ समुराइज थे, वॉरफेयर टेक्निक्स में थोड़ा सा परफेक्शन था उनको, लड़ना जानते थे बहुत अच्छे से, लेकिन तोकुगावा के क्लैन को बिलोंग करते थे, तोकुगावा के वेल विशर्स थे, इस वजह से उनको गवर्नमेंट में हाई डेजिग्नेशंस पे, अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट डेजिग्नेशंस पे इन्होंने रख दिया था तोकुगावा के लोगों ने। अब ये भले ऑफिसर थे, लेकिन जो लोग <clears throat> प्रॉपरली एजुकेटेड थे, जो एक अच्छे एरिस्टोक्रेट क्लास से आते थे, वो इनको थोड़ा सा इंफीरियर नजर से देखते भी थे। तो अब ये जॉब भले ही करते थे, लेकिन इनके साथ में इनसिक्योरिटी ये रहती थी कि यार कुछ भी हो, हमारी वो रिस्पेक्ट तो नहीं है ना। अब जब इन्होंने ये मौका देखा तोकुगावा कि जो है ना वो ये सिचुएशन हो रही है, तो इन्होंने अब एक मौका अपने लिए भी तलाशा उसमें कि यार अब हम थोड़ा सा अपने आप को एस्टैब्लिश कर सकते हैं। तो स्पेशली जो दक्षिण हिस्से के सदर्न रीजन के जो समुराई लीडर्स थे, इन लोगों ने इसमें लीड लेनी शुरू कर दी और <clears throat> एम्परर को और प्रेफर करना शुरू कर दिया। एम्परर को एक और बहुत बड़े इंपॉर्टेंट फिगर के तौर पर पोर्ट्रेट करना शुरू कर दिया और तोकुगावा के अगेंस्ट में जो रिवॉल्ट हो रहे थे उनमें भी इन लोगों ने शरीक होना शुरू कर दिया, ध्यान रखिएगा, क्लियर है। इसी दौरान <clears throat> अब जब शोकुगावा है, ये, ये आपके तोकुगावा फैमिली के जो लोग हैं, जो शोगुन्स हैं, आपके जो तोकुगावा फैमिली के लोग हैं, ठीक है, ये लोग बहुत ही आ, मतलब है ना हेल्पलेस वाली सिचुएशन में है। अब क्या करना चाहिए, ट्रीटी भी साइन कर ली है ना, कनागावा कन्वेंशन है जैसे जिसे मैंने कहा ट्रीटी ऑफ कनागावा या कनागावा कन्वेंशन का, वही जो US treaty of Japan and US treaty या US Japan treaty of peace, जिसके थ्रू इन्होंने अपनी पॉलिसी ऑफ सेक्लूशन या सेक्लूजन या एक्ट ऑफ सेक्लूजन को खत्म किया और यूरोपियंस को या मैं कहूँ अमेरिकन्स को इंटर होने दिया अपने यहाँ व्यापार करने के लिए, ठीक है। तो इस ट्रीटी के इतने दूरगामी परिणाम हुए, इतने फार रीचिंग इंपैक्ट्स हुए, इफेक्ट्स हुए, कॉन्सिक्वेंसेस हुए कि अब इन तोकुगावा के लोगों के लिए अब इन्हें समझ नहीं आ रहा था अब क्या करना चाहिए, ठीक है। बड़े लेवल पर रिवॉल्ट्स चली रहे थे इनके अगेंस्ट। दूसरी तरफ एम्परर जो है इसको अब देखो, इस रिवॉल्ट में एक बहुत इंपॉर्टेंट चेंज जो हो रहा है वो ये हो रहा है कि ये जो समुराई लोग थे, खासकर सदर्न रीजन के जो समुराई थे, इन्होंने किसी क्लैन को प्रेफर नहीं करा और ना मतलब कोई एक ऐसे पर्सन को प्रेफर करा जो इस सिचुएशन से उबार सके। क्यों? क्योंकि अगर ऐसी सिचुएशन होती कि किसी पर्टिकुलर क्लैन को प्रेफर किया जाता या फिर कोई दूसरा व्यक्ति है जो शोगुन बनता, तो इसमें क्लैश की सिचुएशन ज्यादा क्रिएट होती, समझ रहे हो आप। लेकिन इन समुराई लोगों ने ये बहुत अच्छे समझा कि एम्परर का विरोध कोई नहीं करेगा। अब एम्परर सम्राट, सम्राट का मतलब आप समझ रहे हैं एक डिवाइन फिगर, तो इनका विरोध कोई नहीं करेगा। इसलिए जब एम्परर के नाम की बात आएगी कि अब वापस से सम्राट हर चीज को देखना शुरू करे, तो शायद तोकुगावा के लोग भी एक बार कॉम्प्रोमाइज कर जाएंगे और शायद वो भी एम्परर के नाम पर तो एब्डिकेट, अपनी थ्रोन एब्डिकेट करने के लिए, अपना पावर और अपनी सारी चीजें खत्म करने के लिए तैयार हो ही जाएंगे ना। बिल्कुल यही सिचुएशन होगी वहां पे, ध्यान रखना। एम्परर जो है वो उस समय जिसे आप कह रहे हो मुत्सुहितो, सो मुत्सुहितो एम्परर को मेजी नाम दिया गया, ठीक है।
और इस तरीके से चौदह साल का जो लड़का है उसको इन्हीं सदर्न रीजन के जो समुराई लोग थे, ठीक है, इन्होंने गाइड करना शुरू किया कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। क्लियर है? ऐसे दौरान जब एम्परर अपने हाथ में सारे पॉलिटिकल डिसीजंस लेने लगा तो अब तोकुगावा फैमिली भी उस पर ऑब्जेक्शन नहीं कर सकती थी, क्योंकि तोकुगावा सम्राट को रिप्रेजेंट करता था। तोकुगावा का जो शोगुन है वो सम्राट को रिप्रेजेंट करता था, एम्परर को रिप्रेजेंट करता था। वो कभी एम्परर को की ऑर्डर्स को, इंस्ट्रक्शंस को एम्परर को जो है बाईपास नहीं कर सकता था, ठीक है। उन ऑर्डर्स को बाईपास करने की तो बात दूर की है। 1868 में फाइनली <clears throat> एक मूवमेंट चलाया गया सोनोजोई, ठीक है, मींस रिवर्ड एम्परर। मतलब ये इस इसका मतलब ये है कि हम अब सारा जो सम्मान है एक उस महान सम्राट की तरफ ही देंगे, ठीक है, उसी की तरफ ही देखेंगे, क्योंकि अब वही उसी के पास है, ताकि वो हमको इस प्रॉब्लम से, इस इस टर्मोइल वाले सिचुएशन से उबार सके, बाहर लेके आ सके। क्लियर है? So this movement started, Sonnōjō movement, और finally since emperor was there, है ना, एम्परर वाज there, इसलिए अब तोकुगावा के ऊपर धीरे धीरे प्रेशर बढ़ा और फाइनली जो लास्ट तोकुगावा फैमिली का जो शोगुन है उस समय, जिसका नाम था तोकुगावा योशिनोबू, ठीक है, उसने <clears throat> राजा के नाम पर या सम्राट के नाम पर अपने अपने आप को किनारे कर लिया और इस तरीके से meiji restoration, meiji restoration शब्द जब जब मैं बोल रहा हूं तो इसका मतलब क्या है कि सम्राट को पुनर्स्थापित किया गया। जो मैंने शुरू किया था, जब मैंने वीडियो शुरू किया था तो मैंने आपको बताया था transformation, transformation on the lines of western philosophy, western society, western industrialization as well as और with in the combination of Japanese traditional culture, laws, ethics, values, principles, morality, whatever was there. यानी जापान का पुराना चीज और यूरोप का, पश्चिमी देशों का नया चीज, नया सिस्टम, तो इन दोनों का जो जोड़ है, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है, इसी को मेजी ने वहां पर इंप्लीमेंट किया, ध्यान रखिएगा। अब मेजी क्या, शुरुआत में तो अभी सिर्फ जो समुराइज लोग हैं वो बेसिकली वहां पर वो कर रहे हैं, क्लियर है। So the emperor position as the sovereign leader of Japan had been reasserted. <clears throat> वापस से जापान में सम्राट की जो स्थिति है उसको अब एक सोवरेन लीडर के तौर पर, that no one can challenge the authority of the emperor. ये जो ये पहले भी था, और वास्तविकता में पहले क्या होता था, सम्राट के लिए हमेशा ईमानदार बने रहते थे लोग। जो शोगुन परंपरा भी थी, इसमें भी जो फैमिलीज रूल करेंगी, they all ruled on the behalf of emperor actually. लेकिन एम्परर सम्राट कुछ तो सम्राट होने के नाते आपकी एक ओपिनियन होनी चाहिए ना कि देश में कुछ भी चल रहा हो, आपके ही मतलब एक जो रिप्रेजेंटेटिव होने के नाते जो है वो दूसरों से लड़ रहे हैं, या जो आपके रिप्रेजेंटेटिव होना चाहते हैं वो रिप्रेजेंटेटिव होने के लिए लड़ रहे हैं, तो कुछ ना कुछ तो ऐसा होना चाहिए। तो एक सेरेमोनियल फिगर बन के, देवता बन के बैठ जाना ये ठीक नहीं था। तो ये जो पुराना 1160 है, मतलब ये आप देख रहे हैं कि पुराने हजारों सालों से जो परंपरा चली आ रही थी जिसको अब तोड़ा गया जाके, ठीक है, इस परंपरा ने जापान के सम्राट को एक सोवरेन लीडर के तौर पर स्थापित कर दिया और <clears throat> जापानीज गवर्नमेंट जो कि एम्परर, ठीक है, एम्परर और समुराई एडवाइजर्स की गवर्नमेंट थी, ध्यान रखिएगा, क्लियर है। अभी एक ट्रांजिशन फेज है, 1868 में ये एक ट्रांजिशन फेज हुई। इस ट्रांजिशन फेज के दौरान 1868 से 1912 तक, 1868 से 1912 तक ये जो पूरा टाइम पीरियड है ना, इस पूरे टाइम पीरियड में मेजी ही छाए रहे वहां पर। 1912 में जब मेजी की डेथ होगी तो उसके बाद से फिर वो अलग कहानी है, लेकिन 1868 से 1912 तक मेजी वहां पे छाए रहे। और इस दौरान अभी शुरुआत में जब यहां पर सत्ता में परिवर्तन हो रहा है, जब चेंजेस हो रहे हैं और तोकुगावा से जो पावर है वो डायरेक्टली एम्परर में स्थापित हो रही है, ठीक है, तो यहां पर चेंजेस जो हो रहे हैं उसमें शुरुआत में ऐसा नहीं हुआ कि तुरंत सम्राट, अब 14 साल का तो लड़का ही है, वो अभी समुराइज के एडवाइस में काम कर रहा है, धीरे धीरे वो समझेगा चीजों को। ये था कि हाँ वो व्यक्ति भी योग्य था। तो <clears throat> शुरुआत में भी ट्रांजिशन फेज के दौरान ऐसा नहीं हुआ कि तुरंत कॉन्स्टिट्यूशन बन गया हो और तुरंत सारी चीजें हो गई हो, लेकिन हाँ एम्परर रूल करेगा और उसको गाइड करने के लिए एक काउंसिल रही एडवाइजर्स की, या मैं कहूं ग्रुप ऑफ पीपल रहा, ठीक है, समुराई एडवाइजर्स। और यही समुराई एडवाइजर्स सम्राट को सुरक्षा भी देंगे, बड़े पैमाने पर सुरक्षित रखेंगे। इवन इन रिवॉल्ट्स के दौरान कई बार ऐसी सिचुएशन भी बनेगी जब <clears throat> राजा को भी खतरा होगा, so these samurais they protected the emperor, है ना, सम्राट को सुरक्षित रखा इन्होंने। और यहां से ये गवर्नमेंट ऑफिशियली रूल करना शुरू करेगी अलॉन्ग विद द गवर्नमेंट. हालांकि बहुत कम लोग थे जो एम्परर के अगेंस्ट में जाएंगे, लेकिन फिर भी कुछ लोग तो थे ही, क्योंकि अब परिवर्तन तो हो ही रहा ना बड़े पैमाने पर, तो हर कोई चाहेगा कि उस इस बड़े परिवर्तन में वो अपने आप को स्थापित कर ले। Finally emperor and samurai advisers started ruling और कैपिटल जो है क्योटो से शिफ्ट की गई आपके यहां पर, ठीक है। एडो वॉज रिनेम्ड, एडो यानी कैपिटल को रिनेम किया गया, पुरानी जो कैपिटल हुआ करती थी, ठीक है, उसको अब टोक्यो कहा जाने लगा। टोक्यो का मतलब ही होता था ईस्टर्न कैपिटल, पूर्वी राजधानी, ठीक है। और इस तरीके से जापान में meiji restoration को हमने ऑफिशियली स्थापित कर दिया। क्लियर है? अब आप देखो <clears throat> क्या क्या परिवर्तन हो रहे हैं meiji restoration के दौरान। क्लियर है? अब अभी तो हमने meiji restoration को स्थापित किया बेसिकली, अब meiji restoration के दौरान परिवर्तन क्या क्या हो रहे हैं इनकी बात कर लेते हैं। So Meiji restoration doesn't simply means that something happened immediately, something happened with immediate effect. समय लगा थोड़ा सा इसमें। So Meiji restoration is basically a chain of event. Meiji restoration basically, uh, denotes to chain of events. यहां पर इवेंट्स की, घटनाओं की एक श्रृंखला है, चेन है। घटनाओं की श्रृंखला क्या है, जिसमें सबसे पहले क्या हुआ, इंटरनल क्राइसिस शुरू हुई। और ये इंटरनल क्राइसिस क्या हुई, इस इंटरनल क्राइसिस के शुरू होने का जो रीजन था वो था तोकुगावा फैमिली। तोकुगावा फैमिली के उस समय के जो काम थे, ठीक है, स्पेशली तोकुगावा की जो फॉरेन पॉलिसी थी, ठीक है, तोकुगावा की जो फॉरेन पॉलिसी थी उसको लेकर बड़े लेवल पर क्या था, डिसकंटेंट था, वहां पर बड़े लेवल पर असहमति थी। तो इंटरनल क्राइसिस हुई और इस इंटरनल क्राइसिस में तोकुगावा को रिप्लेस करने के लिए बहुत सारे जो रिवॉल्ट्स हैं ये होने लग गए, ठीक है। जब मैथ्यू पेरी आया, मैथ्यू पेरी आया वहां पर अपने जहाज को एंकर करेगा, इनसे आ, कहेगा कि भाई मैं ये चाहता हूं कि आप अपने सारे पोर्ट्स को खोलिए, मैं अपने प्रेसिडेंट फिलमोर का मैसेज लेके आया हूं। और तोकुगावा के लोगों ने उसको प्रेशर में लाने की कोशिश की, उसको वहां से हटाने की कोशिश की, बट उसने हटने की बजाय बल्कि और गोले वोले दागने शुरू कर दिए, अपने पावर दिखाने शुरू करी कि देखो मैं बातें कर रहा हूं वो भी है, अगर मान लोगे तो, नहीं तो फिर मैं ये सब तलवार और सब तैयारी से आए हैं, ठीक है, दो दो हाथ हो जाए। तो पहले कहेंगे आप दरवाजा खोलो, दरवाजा नहीं खोलोगे तो तोड़ देंगे, है ना। तो वो दया वाला रोल प्ले कर रहा था यहाँ पे मैथ्यू पेरी। अभी इस इंटरनल क्राइसिस के साथ साथ में क्या था, स्ट्रॉन्ग एंटी वेस्टर्न सेंटिमेंट्स की एक डर था। आप अपने घर में हैं और आप बैठे हुए हैं, ठीक है, और आपको पता है कि बाहर दंगे फसाद या कुछ बड़े लेवल पर कुछ क्राइसिस चल रही है, बड़े लेवल पर कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, और अचानक आपका दरवाजा खटखटाता है कोई, तो क्या होगा आपके साथ, है ना, आप फियरफुल सिचुएशन में आ जाएंगे, है ना, आपके दिल की गहराइयों तक डर भर जाएगा। और खासकर वो डर जो होगा वो आपकी एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस का डर होगा कि यार अगर वो ये लोग आ गए, है ना, ये लुटेरे हैं, बदमाश हैं, ठीक है, they can kill us, ये हमें मार भी सकते हैं। तो संपत्ति और सब कुछ जाने का मतलब डरो, डर का भी अलग अलग लेवल हो सकता है ना कि भाई मेरे से ये सामान छीन के लेके जाएंगे, ठीक है, मुझे पिटाई कर देंगे, लेकिन अब डर ये था कि ये मुझे नष्ट कर देंगे, भाई ये तो मुझे किल करके चले जाएंगे। यहां पर इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता खोने का डर था, गुलाम होने का डर था, ठीक है।
भारत जैसे देशों का हश्र बहुत अच्छे से देखा था जापान ने। तो यहां पर स्ट्रॉन्ग एंटी वेस्टर्न सेंटिमेंट है, बहुत बड़े लेवल पर पश्चिम के अगेंस्ट जो एक सेंटिमेंट्स हैं वो जापान को फोर्स कर रहे थे, ठीक है, जापान को फोर्स कर रहे थे कि अब जापान एक बड़े लेवल में परिवर्तन करे। और इससे बड़ा परिवर्तन हो भी नहीं सकता था जापान में कि बरसों से कठपुतली बना हुआ सम्राट जिसको कि देवता माना जाता है, तो अब तो समय भी था ना, ऐसा समय जब आपकी खुद के अस्तित्व का, आपकी खुद की एग्जिस्टेंस का क्राइसिस है, ऐसे में भी अगर सम्राट अब ना आए तो फिर काहे के सम्राट ना। तो कुल मिला के ऐसी सिचुएशन आई जिसमें <clears throat> ऐसा चेंज भी हुआ और वो चेंज meiji restoration कहलाया। क्लियर है? और <clears throat> इन दोनों के रिजल्ट की वजह से क्या हुआ, टोकुगावा शोगुनात को खत्म कर दिया गया। क्लियर है? और वापस से इंपीरियल रूल स्थापित हुआ जापान में under the emperor Meiji. So this is the essence. ये पूरी स्लाइड जो है वो meiji restoration का एसेंस है। यानी अगर आपको, आपसे कोई पूछता है meiji restoration तो ये आप बता सकते हैं कि अब हम यहां पे कंक्लूड कर सकते हैं। क्लियर है? meiji restoration के अब जो अगले इवेंट्स थे, मैंने कहा ना कि अब हम रिस्टोरेशन की बात बेसिकली यहां से करना शुरू कर रहे हैं। सो ऑन सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल 1868, मैंने कहा ना 1868 से लेके 1912 तक का जो पीरियड है it is known as the Meiji restoration, क्योंकि इस दौरान हमारा जो सम्राट है Mutsuhito, he became Meiji and he is ruling. So बहुत सारे social, political, economic, religious reforms होने वाले हैं। Social, political, economic, religious reform ऐसे जो जापान को एक फ्यूडल जापान से एक ऐसा जापान जिसमें सम्राट बस है ना सूर्य देवी का पुत्र बना हुआ बस रिलीजियस सेरेमनीज में ही हिस्सा लेता था, वहां से निकलकर एक ऐसा सम्राट जो यूरोपियंस की तरह वर्दी पहनेगा, यूरोपियंस की तरह ड्रेस पहनेगा, तमगे लगाएगा और <clears throat> पूरी तरह से वेस्टर्नाइज हो जाएगा, जो पूरी तरह से जापान को इंडस्ट्रियलाइज कर देगा। ये पूरा meiji restoration है। ठीक है। सो सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल 1868, 17 अप्रैल 1868 में यहां पर एक बड़े लेवल पर एक चार्टर ओथ जो है वो इशू की गई। ये चार्टर ओथ क्या थी? राजा ने एक अनाउंसमेंट किया, एक प्रोमलगेशन किया, ठीक है। तो राजा का ये जो अनाउंसमेंट है इसी को चार्टर ओथ कहा जाता है कि भाई सब लोग अब ये करेंगे। ओथ का मतलब अब प्रतिज्ञा, शपथ लेना है। चार्टर ऑफ ओथ कि भाई सारे लोग अब क्या करेंगे, जो कुछ भी कोर्स ऑफ एक्शन था, जो, जिस charter oath simply means that future course of action, जो फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन है उसको बताया गया है। यहाँ पे बहुत सारी चीजें इसमें क्लियर थी, बहुत सारी चीजें क्लियर नहीं थी। जैसे क्या-क्या करेंगे ये तो बहुत अच्छे से क्लियर था, बट क्या कर दिया है वो ऑलरेडी क्लियर नहीं था। जैसे शोगुनाट खत्म कर दिया है, तोकुगावा फैमिली अब नहीं है शोगुन, ये सब कुछ ज्यादा बताया नहीं राजा ने, तो सम्राट ने इसके बारे में ज्यादा डिस्कशन नहीं किया, लेकिन ये जरूर बताया कि हम क्या करने जा रहे हैं, किस तरह के जापान को बनाने जा रहे हैं। क्लियर है? So chartered oath open the door, open the way और the door for the modernisation. इस चार्टर्ड ओथ में कुछ कॉमन बातें थी, ठीक है, चार पांच कॉमन बातें थी कि अब हम जापान का मॉडर्नाइजेशन करना शुरू कर रहे हैं, जापान का आधुनिकीकरण करना शुरू कर रहे हैं। क्लियर है? Modernisation of the country, clear है? और इस मॉडर्नाइजेशन में हम वो सारी चीजें फॉलो करेंगे जो कि आज के मॉडर्नाइजेशन का मतलब क्या है, उस जमाने में मॉडर्नाइजेशन का मतलब यही था कि जो कुछ भी वेस्टर्न कंट्रीज कर रही हैं या जो कुछ भी वेस्टर्न यूरोप कर रहा है, विशेषतः जो कुछ भी वेस्टर्न यूरोप कर रहा है ना, पश्चिमी यूरोप जो कुछ भी कर रहा है विशेषतः, विशेष तौर पर वही है आपका मॉडर्नाइजेशन। बहुत साफ सुथरी सरल सी परिभाषा है वेस्टर्न डेफिनेशन की। तो very simple definition is that whatever West is doing, whatever system West is following, you just follow it and you will be you know called modernize, you will be known as a modernized person, territory, country, whatever. ठीक है, तो आधुनिकता का साफ-साफ पैमाना था कि जो कुछ भी पश्चिम कर रहा है उसको आप फॉलो करना शुरू कर दिए, चाहे वो कपड़ों के पहनने का तरीका हो, चाहे वो बोली भाषा का तरीका हो, चाहे वो लिटरेचर हो, चाहे वो रिलीजन हो। आप क्रिश्चियन बन जाइए, आप मॉडर्न बन जाएंगे। चाहे आप <clears throat> उनके पार्लियामेंट्री सिस्टम को फॉलो कीजिए, तो जो कुछ भी पश्चिम कर रहा था, वेस्ट कर रहा था, that was basically the modernisation. तो जापान के सम्राट ने कहा कि भाई हम भी अब क्या करना जा रहे हैं, हम भी आधुनिक रास्तों पर चलने जा रहे हैं जिसमें पुरानी सारी परंपराएं खत्म होंगी, एक नए जापान का निर्माण करेंगे हम जिसमें सभी लोग बराबर होंगे, वो क्लास सिस्टम पुराना खत्म हो रहा है, है ना, <clears throat> जिसमें एक कैटेगराइजेशन होता था। तोकुगावा फैमिली के द्वारा लिए गए बहुत सारे ऐसे डिसीजंस को रिवर्स किया सम्राट ने, जिन डिसीजन से एक जो क्लास में अनसेटिस्फैक्शन था वो खत्म हुआ। इसके अलावा अभी तक जो लोग थे, है ना, उनको सिटीजनशिप, नागरिकता, देश के साथ में जो प्रेम, वो उन सब चीजों का उतना पता नहीं था, लेकिन पहली बार लोगों को ऑफिशियली सिटीजनशिप की तरह के कंसेप्ट पता चले और सिटीजन की तरह ट्रीट किया जाने लगा कि भाई आप सब लोग नागरिक हैं। नागरिक और सिटीजन क्यों शब्द इस्तेमाल किया जा रहा है? क्योंकि सिटीजन्स के कुछ राइट्स होते हैं, ठीक है, कुछ ड्यूटीज होती हैं। जापान के कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल ड्यूटी भी है, आपको पता होगा, है ना, वो तो बाद में इंक्लूड किया गया, अभी तुरंत नहीं है। तो सिटीजन के कुछ राइट्स होते हैं, सिटीजन्स की कुछ ड्यूटीज होती हैं, मतलब अब आप ऐसे ही नहीं है कि ऐसे सब्जेक्ट्स हैं कि भाई फ्यूडल व्यवस्था है, आपसे टैक्स ले लिया, बात खत्म। नहीं, अब आपके पास राइट्स हैं, आप बोल सकते हैं, ठीक है।
पार्टिसिपेट कर सकते हैं सिस्टम में, <clears throat> राजा की तरफ से लड़ सकते हैं, राजा के ऑफिस में अगर आपके पास क्वालिटी है, क्वालिफिकेशन है, तो आप राजा के ऑफिस में जॉब पा सकते हैं। क्लियर है? पार्टीज का फॉर्मेशन कर सकते हैं, अपनी वॉइस को रेस कर सकते हैं, तमाम सारे अधिकार जो एक आम नागरिक के पास होते हैं। क्लियर है? तो देश का आधुनिकीकरण होगा and introduction of a western parliamentary constitution, और साथ साथ ब्रिटेन की तर्ज पर संसदीय जो संविधान है, पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूशन है, कि there will be a parliament, ठीक है, जिसमें आपका हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होगा, ठीक है, और एक नॉर्मल काउंसिल होगी, ठीक है, जिसमें हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में नॉमिनेटेड इलेक्टेड लोग, यहां पर भी वही सिचुएशन, प्राइम मिनिस्ट्रियल सिस्टम बनेगा, है ना, और they all work, they, they all will work for the Japanese emperor. ये सभी लोग अपनी ईमानदारी किसके प्रति रखेंगे, जापानीज एम्परर के प्रति रखेंगे, क्योंकि अभी भी दो तीन चीजें जो थी, है ना, स्पेशली द आर्मी जो है और डिफेंस सिस्टम जो है, आर्मी नेवी ये जो है, है ना, और विशेषता सारी ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी जापान के सम, सम्राट के ही अधीन रहती थी, और बेसिकली वहाँ का जो डिफेंस सिस्टम होता था वो सम्राट के अधीन रहता था, क्योंकि सब जापान के सम्राट को supreme commander of the arm forces माना जाता था, ध्यान रखिएगा। क्लियर है? इन सुधारों में ये जितने भी सुधार हो रहे हैं, ये जितने भी रिफॉर्म्स हो रहे हैं, ध्यान रखिएगा, इन रिफॉर्म्स का जो थ्रस्ट है, इन इन रिफॉर्म्स का जो मोटिवेशन आ रहा है ना, जो इंस्पिरेशन आ रहा है, वो इंटरनेशनल वर्ल्ड से या इंटरनेशनल ऑर्डर से आ रहा है, अंतर्राष्ट्रीय जो उस समय परिस्थितियां हैं, इंटरनेशनल जो कंडीशंस है, वहां से आ रहा है। जापान के लोग बहुत अच्छे से जान रहे थे कि इस समय की क्या परिस्थितियां चल रही। बहुत सारे देश जो हैं वहां पर औपनिवेशीकरण चल रहा है, कॉलोनियल एम्पायर बन रहा है, जैसे कि इंडिया हो गया, ठीक है, चाइना में भी बड़े लेवल पर कॉलोनाइजेशन की प्रक्रिया चल रही है। अब यहां पर यही था कि सबसे जो रियल फियर था वो यही था कि जापान भी कॉलोनी बन सकता है। अब देखो meiji restoration के बाद की स्थिति है, meiji restoration की हम बात कर रहे हैं, और इस meiji restoration में किन किन चीजों को लोग समझ लिए हैं और उन चीजों को समझकर उन्हीं के अगेन, उन्हीं के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं। क्लियर है? तो सबसे बड़ा जो वास्तविक डर था, सबसे बड़ा रियल फियर जो था, that was Japan might be a colony, मतलब जापान भी एक कॉलोनी हो सकता है, ठीक है, पॉसिबल है कि जापान को भी might be made a colony. जो यूरोपियंस हैं आ रहे हैं, अब तो ट्रेड के लिए भी उन्होंने फोर्स कर दिया हमें, हमने अपने दरवाजे खोल दिए, तो हम भी तो कॉलोनी बन सकते हैं, तो अब हम क्या करें ऐसे में? तो ऐसे में <clears throat> बहुत सारे लीडर्स थे, बहुत सारे स्कॉलर्स थे वहां पे, जो अलग अलग तरह के आइडियाज को प्रपोज करेंगे वहां पे। क्लियर है? <clears throat> कुछ लोगों को कहना होगा कि यार देखो ऐसा है कि हमें आ, उनसे सीखना चाहिए, है ना, मतलब जो यूरोपियंस हैं उन यूरोपियंस से नए आइडियाज को सीखना चाहिए रादर देन इग्नोरिंग देम। तो अलग अलग जापानीज स्कॉलर्स और फिलोसोफर, तो ये एक बहुत बड़ी चीज है। आप ऐसा किस देश में देख रहे हैं? जापान के अलावा थोड़ा बहुत चाइना में, एशिया में बड़े लेवल पर इतने सारे देश हैं, उन देशों में भारत जैसा बड़ा देश, भारत जैसे बड़े आकार का देश जो कि चाइना की बराबरी कर सकता है, है ना, मतलब कर सकता था उस समय तो बिल्कुल कर ही सकता था आसानी से, और <clears throat> आज भी किसी मामले में आप देखो तो वैसे ऐसे भी नहीं है, हम कम ठीक ठाक ही हैं। तो जापान से तो कम आकार में बहुत बड़े थे, इकोनॉमी में भी बहुत बड़े थे, फिर भी किसी ने विजन रखा उस ला, नहीं उस लायक नहीं रखा। क्यों नहीं लायक रखा? हमारे स्कॉलर फालतू बातों में ही व्यस्त थे उस समय, है कि नहीं, दरबार में राजा का ग्लोरिफिकेशन करते नहीं थक रहे थे, है ना। तो <clears throat> मुगल अपनी पीक मतलब पीक पॉइंट क्या कहना चाहिए, पीक पॉइंट आके और फिर वो डिक्लाइन फेज में जा रहे थे। अब तो छोटे छोटे जो बाकी राजे रजवाड़े थे कुछ ठीक ठाक थे, उनको बाकी सपोर्ट नहीं मिला, मतलब कुल मिला के कंडीशन जब डवाडोल ही थी। तो अब आप देखो कितने बड़े लेवल पर बहस चल रही है जापान में, स्कॉलर्स हैं, फिलोसोफर्स हैं, है ना। तो ये स्कॉलर्स और फिलोसोफर्स जो हैं इस बात पे डिस्कशन कर रहे हैं क्या होना चाहिए। अब देखो अपनी आज़ादी को कोई देश कितना सीरियस लेता है, और जब इतना सीरियस लेता है तो इस तरह की चीज़ें होती हैं वहाँ पे। तो वहां पर बहुत सारे ऐसे लीडर्स और स्कॉलर्स थे जो ये कह रहे थे कि we should learn from the new ideas in Europe, हमें यूरोप में जो नए नए आइडियाज हैं उनसे सीखना चाहिए रादर देन इग्नोरिंग देम। अगर हम उनको इग्नोर कर देंगे कंप्लीटली तो चाइना की तरह सिचुएशन हो रही होगी हमारी भी। क्लियर है? So there is a need to learn the new ideas from Europe. <clears throat> कुछ लोग क्या कह रहे थे, कुछ लोगों का कहना था कि एक्सक्लूड द यूरोपियंस। क्लियर है? हम नए टेक्नोलॉजी को थोड़ा सा अडॉप्ट करें, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। इवन जो नई तकनीकें वो हम हमें ऑफर कर रहे हैं उसको भी हम ले लें, लेकिन यूरोपियंस को इग्नोर करें हम। अब ये पॉसिबल नहीं था। ये तो ऐसा ही हो गया कि अब आप फूल ले लो और फूल की खुशबू को कहो कि वो वहीं रहे, फूल की खुशबू आपके साथ ना आए तो भाई फूल के साथ उसकी खुशबू भी आएगी ना, ऐसा कैसे हो सकता है? आप कहीं पर जा रहे हैं तो आपके साथ आपकी परछाई तो आएगी इसी, तो भाई यूरोपियन है तो यूरोपियन के साथ में यूरोपियन कल्चर तो आएगा ही सही, यूरोपियन आइडियाज तो आएंगे ही सही ना, ये तो इनेविटेबल था और इस चीज को आप अवॉइड कर ही नहीं सकते थे। लेकिन फिर भी कुछ स्कॉलर्स का ये कहना था कि हम क्या कर सकते हैं, यूरोपियन ट्रेडिशन को फॉलो कर लें, लेकिन यूरोप टेक्नोलॉजीज को, उनके वेज को फॉलो करना शुरू कर दें, बट यूरोपियंस को हम थोड़ा सा इग्नोर करें, बाहर रखें। कुछ लोगों का कहना था some argued for a gradual and limited opening, ठीक है, कि हम धीरे धीरे ग्रेजुअल लेवल पर दुनिया के सामने अपने अपने देश को ओपन करना शुरू करें, अपने दरवाजे खोलें, लेकिन उसी उसी लिमिट तक खोलें जिस लिमिट तक हमारा लॉस नहीं हो, क्योंकि अब दरवाजे खोलना भी जरूरी था। ऐसा भी नहीं था कि आप अपने दरवाजे जो है पूरी तरह से बंद करके रख सकते थे। इसलिए ये वो टाइम था जब जापान में बड़े लेवल पर डिस्कशन शुरू हुई और इस डिस्कशन का आप देखोगे इंपैक्ट भी होगा। अब देखो परिवर्तन होने शुरू हो गए। कौन कौन से परिवर्तन, कौन कौन से चेंजेस होने शुरू हो गए? गवर्नमेंट जो है एम्परर के अंडर में जो गवर्नमेंट काम करना शुरू कर रही है ना, उसने इन सारी डिबेट से एक चीज जो है वो ऑब्जर्व करी या एक चीज जो है उसको रिजल्ट के तौर पे निकाला कि यार कुछ भी हो हम यूरोपियंस को पूरी तरह से इग्नोर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। So this is the time to imbibe the new technologies, admit those technologies, new ways, ठीक है, embrace the Europeans, their ways, at the same time, है ना, आपको अपना पुराना कल्चर जो है, आपकी जो ओल्ड लिगेसी है, जो पुराना ट्रेडिशन है, उस ट्रेडिशन को you have to carry, उसको भी आपको कैरी करने करते रहना। तो ये जो बेसिक एसेंस निकल के आया, ये आपको गवर्नमेंट की पॉलिसी में दिखना शुरू होगा, ठीक है। So the government launched a policy, सरकार ने अब ये देखो जितना भी काम हो रहा है ना सम्राट के बिहाफ पे, अभी वो सब जो जितने भी लोग हैं ना वहां पे, वो सारे लोग कर रहे हैं, धीरे धीरे वो भी उनकी भी छटनी होगी, इसमें कोई डाउट नहीं है, है ना। जब जैसे जैसे सम्राट बड़ा होगा तो उसको चीजें भी तो समझ में आनी शुरू हो, हो रही हैं, लेकिन फिर भी अभी जो कुछ भी हो रहे थे ये इस चीज को ध्यान में रख के हो रहे थे, जो परिवर्तन हो रहे थे कि जो पश्चिमीकरण है, वेस्टर्नाइजेशन है, है ना, ये वेस्टर्नाइजेशन को अब हमें अपने यहां इंक्लूड कराना है, इंट्रोड्यूस कराना है। तो पश्चिमीकरण अब जापान का होना शुरू हो गया, जापान पश्चिम के रंग में रंगना शुरू हो जाएगा, यानी वेस्ट के रंग में रंगना शुरू हो जाएगा। और जब वेस्टर्नाइजेशन होगा तो वेस्टर्नाइजेशन का मतलब क्या है, देखिए वेस्टर्नाइजेशन का मतलब बहुत कुछ यूरोप में जो चेंजेस हुए हैं ना 14, 15, 16 सेंचुरीज में, चाहे वो रेनेसांस से लेके तमाम दुनिया भर के इंडिविजुअल राइट्स, यूरोप में जो क्रांतियां हुई, चाहे वो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ हो, चाहे वो अमेरिकन रेवोल्यूशन हुआ हो, इनसे जो कुछ भी सीखा उन्होंने, डेमोक्रेसी की बात की जा रही, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की बात की जा रही, यही सब वेस्टर्नाइजेशन और कुछ नहीं। और सबसे बड़ी चीज है इंडस्ट्रियलाइजेशन, सबसे बड़ा जो एसेंस है वो है इंडस्ट्रियलाइजेशन। जापान अब इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ भी जाएगा, आप देखो, क्योंकि यूरोप में जो कुछ भी हुआ ना वो इसी लालच के चक्कर में हुआ, फायदे के, ग्रीड के, कैपिटलिज्म के। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन अगर आप सब कुछ कर लेंगे लेकिन इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं करेंगे ना, तो आप मान के चलो कि आपका आधुनिकीकरण नहीं हुआ है। आधुनिकीकरण का मतलब यह है कि खेत से निकल के फैक्ट्री में बैठो, ठीक है, यही इंडस्ट्रियलाइजेशन था और यही मॉडर्नाइजेशन भी था। सो, अब आप देखेंगे Japan, the Japanese government launched a policy. कौन सी पॉलिसी उन्होंने लॉन्च करी? The slogan of the policy, इस नीति का जो जो स्लोगन था, जो नारा था, that was Fukoku Kyochi. Fukoku Kyochi का मतलब ये था रिच कंट्री स्ट्रांग कंट्री, यानी आ गया ना इंडस्ट्रियलाइजेशन, आ गया ना कैपिटलिज्म, यानी जितना आप इकोनॉमिकली प्रॉस्परस हैं, ठीक है, उतने ही आप <clears throat> मजबूत देश हैं। क्यों? क्योंकि वेस्ट के साथ भी तो यही हुआ। पूरे वेस्टर्न जो एसेंस को अगर आप देखोगे, चाहे वो ब्रिटेन हो, चाहे वो पूरा यूरोप हो, चाहे वो अमेरिका हो, ठीक है, ये कैसे बने और इनके पीछे की कहानी आपको बहुत अच्छे से पता है। ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन से इंपीरियलिज्म शुरू हुआ, बाद में इंपीरियलिज्म और इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने दोनों ने एक दूसरे की जरूरतों को देखते हुए कॉलोनाइजेशन शुरू कर दिया। अमेरिका में भी यही कहानी शुरू हो गई। जितने भी देशों में ये निकले वहां पर यूरोपियंस ने कॉलोनाइज करना शुरू कर दिया, अमेरिका बस गया। तो बेसिकली यहीं से शुरू ही हो रही है, है ना, rich country, rich country and strong army. एक तो हमें बड़े लेवल पर अपने यहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन करना है और इस इंडस्ट्रियलाइजेशन से जो हमारी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आएगी उससे हमें अपना डिफेंस सिस्टम, अपनी जो मिलिट्री है उसको पावरफुल करना है। जापान ऐसे ही नहीं पगला गया, ऐसे ही नहीं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जबरदस्ती जाके कूदना शुरू करेगा। ये नशा थोड़ा सा पागलपन का आ गया, वेस्टर्नाइजेशन के साथ में थोड़ा सा सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स भी आना शुरू, सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, हाँ कुछ भी कह दो, मतलब सेंस ऑफ सुपीरियरिटी कह दो, ज्यादा कॉम्प्लेक्स शब्द थोड़ा सा इंफीरियरिटी के साथ ज्यादा अच्छा लगता है। तो जो सेंस ऑफ सुपीरियरिटी ये भी आना शुरू हो गया, और वो सुपीरियरिटी जो है वो एटलीस्ट एशिया में जापान को तो चाहिए, मतलब जापान चाह ही रहा था कि मैं एशिया में तो एटलीस्ट सबसे बड़ी ताकत के तौर पर बना रहूं, क्योंकि मैं मॉडर्नाइज भी तो हुआ हूं। एशिया में कौन मॉडर्नाइज हुआ? कोई नहीं मॉडर्नाइज हुआ। तो <clears throat> rich country and strong army का जो कंसेप्ट है वो स्थापित हुआ वहां पे, ठीक है, कि भाई हम ज्यादा से ज्यादा अपनी अर्थव्यवस्था को विकसित करें, उद्योग धंधे सब कुछ लगाएं, और जो भी प्रॉस्पेरिटी हो रही है उस प्रॉस्पेरिटी का इस्तेमाल और अपनी आर्मी को बिल्डअप करने में लगे। क्लियर है? And at the same time with the industrialization and strengthening the defence system, there was one more thing that was to create sense of nationhood. अभी तक जापान में क्या था? फ्यूडलिज्म। इस चीज को पढ़ के मेरे दिमाग में तो बस यही चीज आती है कि काश कोई ऐसा व्यक्ति होता जो इस सेंस ऑफ नेशनहुड को इंडिया में इंप्लीमेंट कर दिया होता अंग्रेजों के आने के पहले ही। काश चाणक्य जैसे लोग भी होते कुछ, ठीक है, उस समय। बस ये चीज अगर इंडिया में सेंस ऑफ नेशनहुड बना हुआ होता ना, नेशनहुड किसी एक सम्राट के अधीन देश होता, बड़े मतलब विजनरी चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य जैसे लोग जो थे या कुछ ऐसे, मतलब जो दूर की देख सकते थे, समझ सकते थे, जो जो व्यक्ति उनके पास आया है उसका बैकग्राउंड भी देख पाते थे कि यार ये इसने यहाँ पे ये किया, अफ्रीका में तो स्लेव ट्रेड कर रहे हैं, ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कर रहे हैं ये वो, और हमारे यहाँ कितना फिजिबल रहेगा, समझ रहे हो। मतलब कुल मिला के वो जो अगर सिंपली बस नेशनहुड अगर होता भारत में तो शायद आज इतिहास कुछ और होता। बट ठीक है, वही इतिहास सिखाते ही आपको यही है कि आप गलती कहाँ करते हैं और फिर उस गलती को सुधारना कैसे। इतिहास की सबसे खूबसूरत चीज यही है कि वो आपको बेहतर बनने का मौका देता है। So need to create sense of nationhood among people. अब सबसे बड़ी चीज ये है कि ये तब होगा, जो इसका फ्रूट तब निकलेगा, ये फ्रुक्टिफाइड तब होगा, है ना, जब, क्योंकि डिफेंस में बड़े लेवल पर हमें लोगों की जरूरत पड़ेगी ना। लोग आर्मी में क्यों लड़ेंगे? आज कोई ऐसी परिस्थिति आ जाए, भगवान ना करे, कि लगे कि यार आर्मी को ज्यादा पर्सनल्स की जरूरत है। आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो लड़ना जानते नहीं भी होंगे, एक पैट्रियोटिज्म के चलते जा सकते हैं वहां पे। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन और डिफेंस सिस्टम को सपोर्ट करने के लिए भी तो मैन पावर की जरूरत पड़ेगी ना, बड़े बड़े लेबर्स की जरूरत पड़ेगी काम करने के लिए, बड़े अमाउंट में लेबर्स की, साथ में डिफेंस में का सर्व करने के लिए यूथ की रिक्वायरमेंट होगी। और इसके लिए सेंस ऑफ नेशनहुड, राष्ट्रीयता, देश के साथ प्रेम, एम्परर के प्रति एक जो सम्मान था वो भले था पहले, लेकिन अभी भी नेशन के प्रति पूरा जापान, भाई अभी तक जापान में फ्यूडलिज्म था, सामंतवादी व्यवस्था थी, और सामंतवादी व्यवस्था में सबसे खास चीज क्या रहती है कि पर्सन जो है वहां पे, the individuals, the people, they are loyal for a particular region और the head of that particular region, ठीक है, वो लॉयल है उस क्षेत्र विशेष के हेड के लिए। उनको पूरे जापानीज नेशन की जब बात करेंगे तो यहां पर वो उस लेवल का सेंटिमेंट, उस लेवल का इमोशन नहीं मिलेगा। इसलिए जापान में अब बड़े लेवल पर क्या होना शुरू हुआ, नेशनलिज्म, राइज ऑफ नेशनलिज्म, राष्ट्रवाद फैलना शुरू होगा। और इस राष्ट्रवाद को बहुत कुछ नरिश भी करेंगे, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। क्लियर है? जापान में एम्परर सिस्टम लागू किया गया। एम्परर सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है। देखो एम्परर सिस्टम की जब मैं बात करता हूं तो जापानीज स्कॉलर जो है वो इस शब्द का इस्तेमाल किस बात के लिए करते हैं, वो एम्परर सिस्टम का जो टर्म है, जो शब्द है, उसका इस्तेमाल करते हैं कि भाई एम्परर पहले से भी उस सिस्टम का हिस्सा था, जो ब्यूरोक्रेसी है, मिलिट्री है, उस सिस्टम का पहले भी हिस्सा था। लेकिन पहले क्या था, he was not directly controlling the things, neither the military nor the bureaucracy, ठीक है। और पहले क्या होता था, पहले एम्परर हो गया और एम्परर के बाद उसके बाद शोगुन हो गया।
और अब एम्परर जो शक्तियां एक्सरसाइज करता था वो शोगुन एक्सरसाइज करेगा, क्योंकि एम्परर हो गए देवता। देवता है तो मंदिर में बैठ जाओ, बस पूजा वूजा होगी आपकी और बस ऐश आराम के साथ जीवन जियो। कोई लायबिलिटीज नहीं थी, ध्यान रखिएगा, रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं थी एम्परर की, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसको दे दी उसने, शोगुन को दे दी, और खुद जो है वो एंजॉय करने लगा। मतलब एंजॉय का मतलब है कि खुद एक सेरेमोनियल पोस्ट बन गया, डेजिग्नेशन बन गया, ठीक है। तो अभी जब ये खत्म हुआ तो अब एम्परर एक्चुअल हो गया, एम्परर सिस्टम। तो जो जितने भी पावर शोगुन एंजॉय करता था, अगेन मतलब एम्परर के पावर एंजॉय कर रहा था ना, now emperor ही खुद ही उन सारी पावर्स को एंजॉय करेगा, खुद ही उन सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को मैनेज करेगा with the help of council undoubtedly. बाकायदा प्राइम मिनिस्टर ये सारा सिस्टम तो हो ही रहा है ना। तो अब क्या है, अच्छा भले प्राइम मिनिस्टर सिस्टम बना, कॉन्स्टिट्यूशन बना, इसका मतलब नहीं था कि जापान ने ब्रिटेन के पूरी तरह से कॉन्स्टिट्यूशन को आ, वो कर लिया हो या अमेरिका के वेस्टर्नाइजेशन को पूरी तरह से डेमोक्रेटिक सिस्टम को ब्लाइंडली फॉलो कर लिया हो, नहीं, ऐसा नहीं था। शक्तियां सम्राट में निहित थी वहां पे और प्राइम मिनिस्टर और सब कुछ भी रहेंगे, लेकिन ब्यूरोक्रेसी और मिलिट्री का डायरेक्ट कंट्रोल हमेशा एम्परर के ही हाथ में रहेगा, ध्यान रखिएगा। और ये लास्ट तक चलेगा, सेकंड वर्ल्ड वॉर तक चलने वाली ये सारी चीजें, ध्यान रखिएगा वहां पे, ठीक है। चलिए, सो ब्यूरोक्रेसी और मिलिट्री का सिस्टम जो है एम्परर से होकर जाता है और यही एम्परर सिस्टम है। और इस एम्परर सिस्टम के अंतर्गत बड़े लेवल पर रिफॉर्म्स किए गए, ऐसे रिफॉर्म्स जिनसे वेस्टर्न आइडियाज जापान की तरफ आए, वेस्टर्न टेक्नोलॉजी जापान की तरफ आए, ठीक है। बड़े लेवल पर ऑफिशियल्स जो हैं इन लोगों को यूरोपियन मोनार्कीज की स्टडी करने के लिए भेजा गया। यूरोप में उस समय जितने भी मोनार्कीज थी, चाहे हम रशिया की बात करते हैं, फ्रांस की बात करते हैं, ठीक है, ब्रिटेन की बात करते हैं, जहां जहां भी यूरोप में मोनार्कियल सिस्टम था, उस अब ज्यादातर देशों में था, इसमें कोई डाउट नहीं है, यूरोप में ही तो मोनार्कियल सिस्टम बचा है, बाकी तो सब जगह का वो खुद ही खा गए। तो यूरोपियन मोनार्कियल सिस्टम जो था, उस यूरोपियन मोनार्कियल सिस्टम को स्टडी करने के लिए इनको जो है बड़े लेवल पर भेजा गया। <clears throat> किनको? ऑफिशियल्स को बड़े लेवल पर भेजा गया। क्लियर है? Emperor would be treated with reverence, सम्राट का बड़े लेवल पर सम्मान होना शुरू हो गया। आप सब सम्राट को जानने लग गए। पहले सम्राट को सुनते थे, लेकिन अब एक्टिव हो गया है। अब सम्राट को एक ऐसे व्यक्ति के तौर पर जान रहे हैं ना जो काम कर रहा है और जो जापान को एक शक्ति के तौर पर उभार रहा है, ठीक है। सम्राट का जो बर्थडे था उसको नेशनल हॉलिडे डिक्लेयर किया गया। सम्राट का जिस दिन बर्थडे होगा ना वो नेशनल हॉलिडे सब एंजॉय करें, ठीक है। अब उसने वेस्टर्न मिलिट्री यूनिफॉर्म पहनना शुरू कर दिया, ध्यान रखिएगा, क्लियर है। उसके नाम पर, सम्राट के नाम पर आदेश जारी किए गए कि आधुनिक संस्थान बनाए जाए, मॉडर्न इंस्टीट्यूशंस, चाहे एजुकेशन सिस्टम से रिलेटेड हो, चाहे फैक्ट्रीज हो, ठीक है, उन सबको सेटअप किया जाने लग गया। किसके नाम पर? सम्राट के नाम पर, ध्यान रखिएगा, क्योंकि सम्राट ही आदेश जारी करेगा, ऑब्वियस सी बात है। तो आप देखोगे कि ये सारे चेंजेस हो रहे हैं। क्यों बड़े लेवल पर यूरोपियन मोनार्की को स्टडी करने के लिए भेजा जा रहा है ताकि हम देखें और हमारे यहाँ क्या फिजिबल है उसको हम इंप्लीमेंट कर सकें अपने यहाँ। तभी ना वेस्टर्न आइडियाज धीरे धीरे करके जापान में इंटर होंगे। क्लियर है? एजुकेशन सिस्टम, सबसे पहले जो कुछ डोमेन्स थे, जो कुछ भी ऐसे एरियाज थे जिनमें आप परिवर्तन देखोगे, ठीक है, उनमें से एक एजुकेशन भी था। बहुत विजन के साथ काम हो रहा है जापान में। शिक्षा एक ऐसा टूल है जो आपके विचार, आपके सोच को रेगुलेट करता है। आप जो पढ़ते हैं वही फिर आप बनते हैं। आपने बचपन से लेके जो कुछ भी इतिहास पढ़ा होगा, जो कुछ भी सिस्टम, पॉलिटिकल सिस्टम या सिविक्स या जो कुछ भी चीजें पढ़ी है ना, वही आप आगे कैरी कर रहे हो। और आपके दिमाग में जो एक बार डेटा फिट हो गया ना, वही डेटा जो है वो आपको जीवन भर आगे लेके जाएगा। मतलब आप उसी के प्रोडक्ट बनोगे ना। फॉर एग्जाम्पल, आप कुछ भी बनने जा रहे हो, आपकी कोई सा भी करियर जो है आगे भविष्य में चुनने वाले हो, उसी डेटा के बेस पे जो आपके दिमाग में बन गया है। क्लियर है? अब आज जो भी भारत का इतिहास आपको पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, ये वही डेटा है जो किताबों में लिखा है। धीरे धीरे करके इतना इतना स्लोली सोचो थोड़ी देर के लिए कि भारत का इतिहास चेंज हो रहा है। थोड़ी देर के लिए भारत का इतिहास चेंज हो रहा है और भारत के इतिहास से एक एक पैराग्राफ करके मुगल हटा दिए जाएं। थोड़ी देर के लिए मैं बात कर रहा हूं, एक एक पैराग्राफ करके मुगल हटा हटा दिए जाएं, ठीक है। पहले क्या था, पहले बाबर से लेके और आपका <clears throat> बहादुर खां, बहादुर शाह जफर लास्ट जो मुगल रूलर है, यहां तक के पूरे मुगल थे। फिर एक समय ऐसा आया कि सिर्फ बाबर से लेके औरंगजेब तक की कहानी थी, बात के लोगों को धीरे धीरे समझाया गया। फिर एक ऐसा आया कि बाबर से औरंगजेब तक सब हैं, बाकी सारे खत्म कर दिए गए। फिर धीरे धीरे औरंगजेब के बारे में कम पढ़ाया जाने लग गया। फिर धीरे धीरे औरंगजेब खत्म कर दिया जाए। फिर ऐसे सिचुएशन आए कि बाकी के जो भी लोग हैं उनके बारे में सिर्फ थोड़ा थोड़ा वन लाइनर्स रहे, ठीक है, सिर्फ जैसे अकबर के बारे में थोड़ा बहुत रहे, बाकी सारे मुगल उसको साइड कर दिया जाए। एक लॉन्ग टर्म में आप देखोगे, लॉन्ग टर्म में आप देखोगे कि इतिहास पूरी तरह से परिवर्तित हो जाएगा। उसकी जगह कुछ और चीजें इंक्लूड की जा रही हैं। ऐसी बात नहीं कि इतिहास में सब खत्म किया जाए, इतिहास में कुछ नया आने लग जाए। तो आने वाले 200 सालों में, आने वाले 100 सालों में जो जनरेशन्स आ रही होंगी वो वो इतिहास नहीं पढ़ेंगी जो आप पढ़ के जा रहे हो, वो एक नया ही इतिहास पढ़ेंगे, वो एक अलग ही इतिहास पढ़ेंगे। ध्यान रखो, हो सकता है इतिहास एक ऐसा हो जो उतना हेल्दी ना हो जो आज है, या फिर हो सकता है ऐसा भी हो जो इतिहास और अच्छा हो जाए जो आज नहीं है। ऐसा तमाम जगहों पर हुआ भी। इवन शुरुआत में यूरोपियंस ने हमारे साथ ऐसा किया, ध्यान रखिएगा। क्लियर है? इतिहास में मैनिपुलेशंस हुए, डिस्टॉर्शंस हुए, ठीक है। अब वो कहानी अलग है क्योंकि उसके ऊपर चर्चा करेंगे तो फिर हमारा जापान साइड में हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखो, इतिहास या कोई भी शब्द, कोई भी चीज़ है, कोई भी सब्जेक्ट है, ठीक है, वो एजुकेशन से ही निकल के आता है। अगर एजुकेशन में परिवर्तन किए जाएंगे, शिक्षा तंत्र में परिवर्तन किए जाएंगे, उदाहरण के लिए जापान में अभी तक सम्राट कितना महान है इसके बारे में तोकुगावा फैमिली के लोग नहीं पढ़ाते थे।
लेकिन अब सम्राट के बारे में तोकुगावा, खैर तोकुगावा तो चले गए, अब सम्राट के बारे में स्कूल्स में पढ़ाया जाएगा। अब सम्राट की महानता के साथ साथ जापान के कल्चर ट्रेडिशन को पढ़ाया जाएगा। जापान एक राष्ट्र है, एक नेशन है, फ्यूडलिज्म की तरह नहीं है, ये मानसिकता पढ़ाई जाएगी। तो ये मानसिकता फ्यूडलिज्म के ऊपर वाली है ना, तो एक लेवल ऊपर जाएंगे वहां के लोग, पैट्रियोटिज्म लेवल बढ़ेगा वहां पे, ध्यान रखिएगा। क्लियर है? पैट्रियोटिज्म लेवल बढ़ेगा, पार्टिसिपेशन भी बढ़ेगा। जितना ज़्यादा पैट्रियोटिज्म बढ़ेगा उतना ज़्यादा पार्टिसिपेशन लेवल बढ़ेगा लोगों का। तो एजुकेशन सिस्टम में चेंजेस होने शुरू हो रहे हैं, ध्यान ध्यान रखो। और ये एजुकेशन सिस्टम नाइनटीन एटीन नाइनटी में, ध्यान देखो, 1890 में, 1885 में भारत में कांग्रेस की स्थापना हुई थी और नेशनलिज्म के ऊपर बात शुरू हुई थी। ऊपर से वो भी नेशनलिज्म 1885 में जब कांग्रेस की स्थापना हुई उसके बाद भी नेशनलिज्म अभी क्या है, बच्चा है भारत में। लेकिन अमूमन कोई बहुत अलग चीज नहीं है, ध्यान रखो। अमूमन अगर आप देखोगे, थोड़ा कंपेयर करोगे तो इसी के आसपास जापान में भी तो नेशनलिज्म की बात हो रही है जिस टाइम पर भारत में बात हो रही है। डिफरेंस क्या है? डिफरेंस सिर्फ इतना ही है कि भारत में बड़ी मशक्कत हो रही है। अंग्रेज एक तो डिवाइड करने में भी लगे हुए हैं और दूसरा आपकी मतलब हमारे यहाँ की बुद्धि भी ऐसी थी उस समय लोगों की, है ना, क्या कहें, कुछ भी कहें, अनफॉर्चुनेट थिंग कह सकते हैं उसको, कि वो डाइजेस्ट भी नहीं कर पा रहे थे नए आइडियाज़ को। बहुत ज़्यादा एनर्जी लगाने के बाद कुछ लेवल पर नेशनलिज्म जो है उसकी ग्रोथ हुई, लेकिन यहाँ पर बहुत तेज़ी से उन आइडियाज़ को इम्बाइब कर लिया लोगों ने। और आप देख रहे हो चूंकि सेंट्रलाइज हो रहा है सारा कुछ, एक्चुअल में सबसे खास चीज़ ये है कि प्रॉपर सेंट्रलाइज हो रहा है, प्रॉपर ऑर्गेनाइज हो रहा है, ऊपर से कॉलोनाइजेशन हुआ नहीं है, तो बाहर से डिवाइड करने वाले लोग नहीं है, सबसे खास चीज़ ये है। तो 1890 में जापान में imperial restriction sorry imperial rescript on education means शिक्षा को लेके एक जो एम्पायर जो <clears throat> एम्पीरियल पॉलिसी है वो बनी, जिसको एम्पीरियल रेस्क्रिप्ट ऑन एजुकेशन कहा गया, जिसके तहत जापानों में, जापान के अलग-अलग शहरों में, जापान के अलग-अलग शहरों में एक स्कूल सिस्टम एस्टैब्लिश किया जाएगा। हर एक जगह पर पर्टिकुलरली स्कूल होगा। अच्छा देखो, इस नए सिस्टम में जो पुराना फ्यूडल सिस्टम है ना, उसका सिर्फ नेचर चेंज किया गया, ध्यान रखना। क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, मैंने कहा ना थोड़ी देर पहले कि सम्राट के भी अगेंस्ट आएंगे बहुत सारे लोग, तो कई ऐसे ग्रुप के लोग थे जो दायमो यानी जो आपके फ्यूडल लॉर्ड्स थे, ठीक है, जो फ्यूडल लॉर्ड्स थे, तो कुछ फ्यूडल लॉर्ड्स को तो खत्म ही कर दिया गया पूरी तरह से, लेकिन कुछ फ्यूडल लॉर्ड्स जिन्होंने वॉलेंटरली सरेंडर कर दिया एम, एम, एम्परर को, क्योंकि भाई एम्परर तो सुप्रीम था, इसमें कोई डाउट नहीं था, एम्परर के बिहाफ पे ही सारा कुछ खेल चल रहा था अभी तक, तो इन्होंने वॉलंटरी सरेंडर कर दिया और बदले में एम्परर ने उस एरिया का गवर्नर बना दिया इन्हें। क्यों? क्योंकि अब पूरा नेशनलाइजेशन हो गया और इस नेशनलाइजेशन के तहत जापान एक कंट्री की तरह ट्रीट किया जाने लगा और उस कंट्री को छोटे-छोटे डोमेन्स में इसलिए डिवाइड किया गया ताकि एडमिनिस्ट्रेशन प्रॉपर हो। अब रूलर नहीं है कोई, अब गवर्नर हैं, they all are responsible to the constitution and the emperor, वो सारे लोग। तो अब यहां पर इन डायमोज या जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं उनको एक तरीके से गवर्नमेंट ऑफिशियल बना दिया गया, वहां पे सरकारी बड़े लेवल पर एक रिप्रेजेंटेटिव बन गए वो, क्लियर है। तो अब इनको क्या कहा गया कि यार यहां पे आप लोग अपना रेवेन्यू इस तरह से मैनेज करिए कि एजुकेशन को एक तो ऊपर लेके जाइए, दूसरा यहां पे मिलिट्री सिस्टम को एस्टैब्लिश करिए थोड़ा सा, क्लियर है। मतलब मिलिट्री सिस्टम का मतलब यहाँ के यंग जो यूथ्स हैं इनको आप मिलिट्री में आने के लिए प्रमोट करिए। मिलिट्री सेंट्रलाइज थी, सम्राट के अधीन थी, इसका मतलब नहीं कि गवर्नर्स के हाथ में रहेगी, मतलब यहाँ के लोगों को प्रमोट करिए कि ज्यादा से ज्यादा आप मिलिट्री में पार्टिसिपेट भी करें, मिलिट्री ट्रेनिंग अकेडमीज वगैरह भी स्टैब्लिश की जाए हर प्रोविंस के लेवल पर, क्लियर है। सो ये जो नया स्कूल सिस्टम था, इस नया स्कूल सिस्टम में एजुकेशन कंपलसरी किया गया। आप देखो 1890 में, 1890 की बात की जा रही है, जापान में बॉयज और गर्ल्स के लिए एजुकेशन कंपलसरी हो जाएगा। तो कहां से ना नेशनलिज्म फैले, कहां से ना जापान एडवांस हो, कहां से ना जापान डेवलप हो जाए। आप 1890 में वहां पर बच्चे बच्चियों को, बॉयज और गर्ल्स को एजुकेशन कॉमन कर रहे हो। भारत से कंपैरिजन देखो, यहां पे इंफीरियर कंपैरिजन बहुत जरूरी है, रिलेट करना बहुत जरूरी है। उस दौरान आज के रेट में जो रिलेशन हो रहा है उससे भी ज्यादा लेवल पर उस समय होता था, क्योंकि उस समय वर्ल्ड का इंटरेक्शन और स्थापित हो रहा था ना शुरू शुरू में, तो क्यूरियोसिटी ज्यादा थी। आज तो आप फ्रांस में कुछ भी हो रहा होगा ना तो उतना ज्यादा परिवर्तन नहीं होता। ठीक है, हाँ सुन लिया, अच्छा अच्छा ऐसा हुआ है क्या, विरोध प्रदर्शन हुआ सरकार के अगेंस्ट, ओके। बहुत कम लोग हैं जो नेशनल इंटरनेशनल इवेंट में जो ज्यादा ही रुचि रखते होंगे, वो कहेंगे वो बड़े लेवल पर चेंजेस हुए फ्रांस में। लेकिन उस समय अगर कुछ ऐसा हो रहा था तो उससे प्रेरणा भी ली जाती थी और वो प्रेरणा, वो इंस्पिरेशन लेके अपने यहां पर उसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश की जाती थी। जैसे फ्रेंच आइडियाज इंडिया में भी तो इंप्लीमेंट हो रहे हैं, फ्रेंच आइडियाज अभी जापान में भी इंप्लीमेंट होने की बात चलेगी जब जापान में ओवर कंट्रोल शुरू हो जाएगा गवर्नमेंट का लोगों के ऊपर, तो ध्यान रखना। तो जापान में बड़े लेवल पर शिक्षा का प्रचार किया गया और ये शिक्षा मुफ्त धीरे धीरे अभी एलिमेंट्री लेवल पर मुफ्त मिलनी शुरू हो जाएगी, ध्यान रखिएगा, क्लियर है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन एस्टैब्लिश की गई, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन स्थापित की गई, which will be exercising its control over curriculum, कि क्या करिकुलम क्या रहेगा, पाठ्यक्रम क्या रहेगा इन स्कूलों में, वो सारा कुछ डिसाइड किया गया। और उस करिकुलम में ध्यान रखो, देखो कितने, क्योंकि आइडियोलॉजिकल डेवलपमेंट करना है ना आपको अपनी पॉपुलेशन का, आपके जो जनता है उसके वैचारिक लेवल को कंट्रोल करना है, उसके थॉट प्रोसेस को कंट्रोल करना है ना, तो उसको आपको एक लिटरेचर देना पड़ेगा। उसका ब्रेन वॉश तभी होगा जब एक अच्छा लिटरेचर दोगे आप, और अच्छा लिटरेचर पढ़ने के बाद वो व्यक्ति वही सोचेगा जो उस बुक में लिखा हुआ है, उस बुक में पैट्रियोटिज्म लिखा हुआ है, उस बुक में एम्परर का सम्मान करना लिखा हुआ है, उस बुक में इंडस्ट्रियल ग्रोथ के बारे में लिखा हुआ है, शिक्षा का महत्व लिखा हुआ है, पश्चिमी सभ्यता को अपनाने का एक फायदा लिखा हुआ है। तो वो सारी चीजें आप देखोगे जापान में वो चीजें दिखनी शुरू हो रही हैं आपको, क्लियर है। सो करिकुलम में क्या है, वेस्टर्न एजुकेशन, सबसे पहले तो पश्चिमी सभ्यता या पश्चिमी शिक्षा को भी उसमें इंक्लूड किया गया। वेस्ट जो करिकुलम है, इस करिकुलम में वेस्टर्न एजुकेशन को इंप्लीमेंट किया गया, पश्चिमी शिक्षा को इंक्लूड किया गया कि <clears throat> जो कुछ भी वेस्ट में पढ़ाया जाता है वो कितना इंपॉर्टेंट है, और जो शिक्षा है इंग्लिश मीडियम में या जो सब्जेक्ट्स हैं, जो लिटरेचर्स वहाँ पे होते थे, जो फिलोसोफर्स इंटेलेक्चुअल्स वहाँ थे, उनके सबके बारे में यहाँ पे पढ़ाया गया। क्लियर है। वेस्टर्न एजुकेशन के साथ साथ आप देखो ट्रेडिशनलिज्म का ब्लेंड मिल रहा है। ये नहीं है कि पूरी तरीके से पश्चिमी सभ्यता की शिक्षा देनी शुरू कर दी उन्होंने कि पढ़ के और आ, काले अंग्रेज बन जाए हम लोगों की तरह, ठीक है, ऐसा नहीं। <clears throat> लॉयल्टी टू द नेशन, आप वेस्टर्न एजुकेशन पढ़िए लेकिन साथ साथ शिक्षा में इस बात का भी ध्यान रखा गया, वेस्टर्न एजुकेशन के साथ साथ आप पढ़िए, ये वेस्टर्न एजुकेशन आपके कमाने के लिए, आपके इकोनॉमी के लिए, आपके देश के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन साथ साथ आपका देश क्या है उसके बारे में जानिए। और loyalty towards the nation, study of Japanese history, साथ में जापान के इतिहास, क्योंकि जापान का इतिहास ध्यान रखना है ना, पिछले वीडियो में हमने बात करी जब तोकुगावा फैमिली के बारे में बात कर रहे थे कि जापानीज चाइनीज लोगों से इतर अपने इतिहास को अलग ही ढूंढना शुरू करेंगे और अपनी आइडेंटिटी को एस्टैब्लिश करेंगे कि हम बहुत पुराने हैं, हमारी ओरिजिन जो है वो डिवाइन है, हमारा जो रूलर है वो सन गॉडेस का डिसेंडेंट है, सन गॉडेस का सक्सेसर है, उत्तराधिकारी है, उनका पुत्र है, ठीक है, एक तरीके से। तो इस तरीके से बड़ी बड़ी बातें की जाएंगी। एंड बिकमिंग अ सिटीजन, कैसा एक सिटीजन शब्द का ही मतलब है रिस्पॉन्सिबल पर्सन, कोई भी रिस्पॉन्सिबल नेटिव कह दूं मैं, रिस्पॉन्सिबल नेटिव, ये शब्द मुझे थोड़ा सा ठीक लग रहा है, रिस्पॉन्सिबल नेटिव यानी वहां पर लोकल जो व्यक्ति रह रहा है वो कितना कितना उत्तरदायी है, किस लेवल पर उत्तरदायी है अपने देश के लिए। तो ये चीजें, ये आइडियाज है ना, एक आइडिया बदल दे जिंदगी, ऐसा कुछ करके है ना डायलॉग। सो आइडियाज, ये आइडियाज जापान की पॉपुलेशन को यूरोप से, वेस्ट से कनेक्ट कर रहे थे। और उस समय वेस्ट का मतलब ये होता था कि आप social, political, economic, culture, religion हर एस्पेक्ट पर आगे हैं, हर एस्पेक्ट पर सुपीरियर हैं। वेस्टर्न का दूसरा मतलब ही हो गया, वेस्टर्नाइजेशन का दूसरा मतलब ही हो गया सुपीरियॉरिटी, श्रेष्ठता। ध्यान रखिएगा, जो व्यक्ति वेस्टर्नाइज नहीं है, जो सूट बूट कोट टाई और ये पश्चिमी परिधान, वेस्टर्न अटायर, वेस्टर्न ड्रेस नहीं पहनता, वो क्या है? वो बैकवर्ड है, वो अनसिविलाइज्ड है। तो सभ्य होने का, सुपीरियर होने का एकमात्र पैमाना था how much, to what extent you are westernised, किस डिग्री तक, किस लेवल तक, किस एक्सटेंट तक आप पश्चिमी जो संस्कृति है, पश्चिमी जो शिक्षा है, पश्चिमी जो अर्थव्यवस्था है, पश्चिमी जो राजनीति है, उसका या तो ज्ञान रखते हैं वो, या फिर आप उसको कितने लेवल पर प्रैक्टिस करते हैं। क्लियर है? Now to integrate the nation, अब नेशनलिज्म तो पढ़ाना शुरू कर दिया भाई साहब आपने, नेशनलिज्म तो पढ़ाना शुरू कर दिया, लेकिन नेशनलिज्म पढ़ाने के साथ साथ कुछ प्रैक्टिकल लेवल पर भी तो दिखना चाहिए कि नेशन का मतलब होता है one political system, one economic system, one decision making body. ठीक है, जैसे पार्लियामेंट की बात की जा रही है, तो अभी तक फ्यूडल सिस्टम में तो सबको आजादी थी कि भाई अपने अपने वो जो दायमोस थे, वो फ्यूडल लॉर्ड्स थे, अपने अपने एरिया में डिसीजन मेकिंग अपने हिसाब से लेते थे, लेकिन अब डिसीजन मेकिंग का वन इंस्टीट्यूशन होगा ना। ये बेसिकली पार्लियामेंट का एसेंस है, या मैं कहूं कि डेमोक्रेसी का एसेंस है। तो <clears throat> नेशन को इंटीग्रेट करने के लिए, राष्ट्र को इंटीग्रेट करने के लिए, to integrate the nation, the Meiji Meiji government जो है imposed a new administrative structure. ठीक है, इन्होंने इस नए एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को इंप्लीमेंट किया, पुराने पुराने सारे एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर को उन्होंने पूरी तरह से डिस्कार्ड कर दिया, खत्म कर दिया। जैसा मैंने आज जस्ट अभी थोड़ा सा जिक्र किया आपको, क्लियर है। तो पुरानी जो ओल्ड विलेजेस और डोमेन की बाउंड्री, डोमेन बाउंड्रीज थी, उनको सबको इन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया। मतलब कुल मिला के ऐसा ही कि अब जापान एक पॉलिटिकल सिस्टम के अंतर्गत काम करने वाला है, जापान एक हो गया पूरी तरीके से, क्लियर है, एक कंप्लीट टेरिटरी हो गई है। और पहले क्या था, छोटी छोटी टेरिटरीज में डिवाइडेड थी, उन छोटी छोटी टेरिटरीज के जो रूलर्स थे ये अपने आप को इंडिपेंडेंट तौर पर रूल कर रूल करते थे इंडिपेंडेंट तौर पर उस एरिया में, और वो अपने आप को वहां का हेड मानते थे, अपने हिसाब से चीजों को चलाते थे, रिस्पॉन्सिबल होते थे वो किसके, शोगुन के प्रति, और इस तरीके से सारा कुछ सिस्टम चलता था। लेकिन अभी क्या हुआ, the whole Japan is one nation, पूरा एक नेशन है और इसको एडमिनिस्ट्रेटिवली छोटी छोटी टेरिटरीज में हमने डिवाइड कर दिया है। चलिए ठीक है, ये छोटी छोटी टेरिटरीज में डिवाइड कर दिया आपने। डिवीजन के बाद में ये छोटे छोटे, जैसे ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, तो यहां पर जो दाइमोज थे इनमें से बहुत सारे लोग जो सपोर्टिंग में थे, सरेंडर कर रहे थे सम्राट को, या वो नए सिस्टम को स्वीकार कर रहे थे, उनको वहां पर ही एक तरह से गवर्नर बना दिया गया, ठीक है, और वो एम्परर के अंडर में ही वहां पे एक बड़ी अथॉरिटी के तौर पर काम करेंगे और एम्परर के विजन को इंप्लीमेंट करेंगे। क्लियर है। पुराना पूरा सिस्टम खत्म कर दिया, फ्यूडल सिस्टम पूरा खत्म हो गया यहां से। जो लोग नहीं मानेंगे ना, <clears throat> जो राजा के सिस्टम को नहीं मानेंगे, ऑब्वियस सी बात है, उनको वहां से अप्रूव किया जाएगा, उनको खत्म किया जाएगा बड़े लेवल पर। जो लोग आ, मतलब अलग ओपिनियन रखते थे वो जेल में डाले जाएंगे, ऑब्वियसली बात है, क्योंकि ये नेशन मेकिंग की प्रोसेस चल रही है इसमें। तो ये <clears throat> आप देखेंगे कि पुराना जो ओल्ड विलेज सिस्टम था और डोमेन सिस्टम था उसको पूरी तरह से अल्टर कर दिया गया और एक नया नेशन स्टेट स्टैब्लिश किया गया। इस नेशन स्टेट का सारा का जो सारा एडमिनिस्ट्रेशन था वो कैपिटल टोक्यो से चलता था। उसके टॉप हायरार्की में एम्परर था, सम्राट था। उसके बाद आ, जो आपके डिसीजन मेकिंग पार्लियामेंट की बात कर रहा हूं मैं, उसके बाद पार्लियामेंट, इन्होंने भी अपनी पार्लियामेंट को डाइट नाम दिया था। तो उसके बाद डाइट यानी पार्लियामेंट, और वहां पर जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स जापान के एडमिनिस्ट्रेशन को रन करेंगे। All young man over 20 had to do a period of military services. हर एक व्यक्ति जो 20 साल के ऊपर है उसको जापानीज मिलिट्री सर्विस में अपनी सर्विसेज देना जरूरी है। इसके लिए भी समय होता था, एक साल आपको किस तरह से देनी है, उसके बाद अगला साल किस तरह रहेगा, इस तरह कुछ डिसाइड होता था। क्लियर है? <clears throat> The military and bureaucracy were put under the direct control और कमांड ऑफ the emperor. यानी मैंने शुरू में इस वीडियो में कम से कम दसों बार ये चर्चा कर दी कि जो सम्राट है उसके अंडर में दो चीजें तो रहेंगी ही रहेंगी। पहली चीज थी <clears throat> ब्यूरोक्रेसी और दूसरी चीज थी मिलिट्री। क्लियर है? Legal system was set up to regulate the formation of political groups. यानी कि पार्टीज, जो भी पॉलिटिकल ग्रुप, चूंकि अब सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट आ रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन आ रहा है ना, तो लोगों के पॉलिटिकल आइडियाज तो डेवलप होंगे ही सही। अब उन पॉलिटिकल आइडियाज को स्प्रेड करने के लिए लोग पार्टीज बनाएंगे, तो पार्टीज के लिए गाइडलाइंस, एक लीगल सिस्टम, लीगल कोड, बाकायदा कानूनी व्यवस्था लागू की गई, जिस कानूनी व्यवस्था के तहत पार्टीज बन सकते थे, वो अपने ओपिनियंस को यहां पर रख सकते थे। इस सिस्टम में एक और नई चीज आपको देखने को मिलेगी। ये नया सिस्टम जो है ये <clears throat> जापानीज गवर्नमेंट को क्या करेगा, मोटिवेट करेगा। क्या मोटिवेट करेगा? अब आप वेस्टर्नाइजेशन के या वेस्टर्न आइडिया के एक दूसरे एस्पेक्ट को भी फॉलो करना शुरू करें, और वो दूसरा एस्पेक्ट है एक्सपांशन का, ठीक है, विस्तार का। चूंकि बड़े लेवल पर जापान में इकोनॉमिक एक्टिविटी शुरू हो रही है, आर्मी के ऊपर भी अच्छा खासा खर्च होना शुरू हो रहा है, इसलिए आर्मी जो है वो अब क्या करेगी, इस नेशन स्टेट के स्ट्रेंथनिंग के लिए दूसरी कॉलोनीज में अपने ऑक्यूपेशन के लिए जापानीज एम्परर को क्या करेगी, एक तरीके से आप एडवाइस देना शुरू करेगी, कह सकते हो। क्लियर है? So army pressed for a vigorous foreign policy. ठीक है, आर्मी के ऊपर आप कह सकते हैं दबाव भी बढ़ा, या फिर आप कह सकते पॉलिटिकल लीडर्स के भी मोटिव्स थे, क्योंकि उस समय ज्यादातर आपके जो आर्मी है उनमें तो अभी एक सिस्टम भी बन जाएगा कि वही लोग <clears throat> यहां पर रहेंगे ना, आर्मी में जो बेसिकली किसी न किसी तरीके से सॉरी गवर्नमेंट में भी वही लोग रहेंगे जो कहीं ना कहीं बेसिकली आर्मी में सर्व करते हो, ताकि वो एक नेशनलिज्म का जो कीड़ा है ना वो बना रहे उनके दिमाग में। आर्मी का मतलब ही है कि भाई वो व्यक्ति थोड़ा सा देश के लिए ज़्यादा ईमानदार रहेगा, तो वही व्यक्ति अगर पॉलिटिकल कैपेसिटी में, पॉलिटिकल ऑफिस में भी सर्व करेगा ना, तो वो आर्मी के और पॉलिटिकल जो विंग है उनके दोनों के इंटरेस्ट कॉमन हो जाएंगे, ऑब्वियस सी बात है। तो यहां पर और इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी, मतलब सब सारी चीजें कॉमन ही रहेंगी, और देश चलाने के लिए एक बड़ी मजबूत सेना का होना बड़ा आवश्यक है। सो, एक वाइगरस, एक एग्रेसिव फॉरेन पॉलिसी की डिमांड होनी शुरू होगी, और इस एग्रेसिव फॉरेन पॉलिसी का टूल यही था, एक एग्रेसिव फॉरेन पॉलिसी का आप कह सकते हैं कि जो इंप्लीमेंट करने का टूल यही था कि हम अपने उस एग्रेशन को आसपास के एरिया में स्प्रेड करें, यानी उन टेरिटरीज को एक्वायर करना शुरू करें जो टेरिटरीज हमारे डोमेन में नहीं थी अभी बेसिकली। क्लियर है? जिसकी वजह से आप देखोगे जापान में अब अभी जापान खुद को, ठीक है, खुद को स्ट्रेंथ कर रहा था, ठीक है, खुद की स्ट्रेंथ को गेन करने की कोशिश कर रहा था और अपनी स्ट्रेंथ को गेन कर भी लिया बड़े लेवल पर, वेस्टर्नाइजेशन की तरफ आगे बढ़ा, ठीक है, इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियलाइजेशन होना शुरू हुआ, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आई, मिलिट्री भी स्ट्रांग होनी शुरू हो गई जापान की, ठीक है। इन सब के बीच अब नई रिक्वायरमेंट जो थी वो यही थी कि <clears throat> कॉलोनाइजेशन हो। जापान ने कॉलोनाइजेशन शुरू किया। चाइना में तो बड़े लेवल पर आपको पता ही है, मंचूरिया का पूरा हिस्सा, कोरिया, ये सब ऑक्यूपाई कर लेगा चाइना, जापान, है ना। और चाइना का तो कितना ज़्यादा परेशान किया ये हम आप अभी चाइना में जब पढ़ेंगे तो देखेंगे, ठीक है। सो सीनो जापानीज वॉर होंगे यहाँ पे, ध्यान रखिएगा, है ना, दो दो युद्ध होंगे, और इन आ, खासकर प्रथम युद्ध में तो चाइना को बहुत बुरा सेटबैक जापान की तरफ से फेस करना ही पड़ा, ठीक है। तो सीनो जापानीज वॉर होंगे यहाँ पे। 1905 में इवन रशिया को, ठीक है, इसी मंचूरिया को लेके, मंचूरिया में आ, जो रशियन आर्मी के ऑक्यूपेशन थे इसको लेके बड़े लेवल पर रशिया के साथ में डिस्प्यूट्स हुए और रशिया को भी डिफीट किया। तो जापान एक इतने बड़े मिलिट्री पावर के तौर पर उभर के आएगा कि वो ऐसे बड़े देशों को यहाँ पर डिफीट करे डिफीट करेगा और <clears throat> विक्टोरियस इमर्ज होगा। क्लियर है? कुछ ड्रॉबैक्स भी थे, साथ साथ कुछ ड्रॉबैक्स भी थे। ड्रॉबैक्स क्या थे? जब आप बड़े लेवल पर मिलिट्री ऑक्यूपेशंस करोगे या आप एग्रेसिव नेशनलिज्म की तरफ जाओगे ना, एग्रेसिव नेशनलिज्म हमारा एक टॉपिक भी आगे हम पढ़ने वाले हैं उसको, सो, जब आप एग्रेसिव नेशनलिज्म की तरफ जाओगे ना तो कई बार क्या होता है कि अब राष्ट्र का मतलब ये हो गया कलेक्टिव बेनिफिट, और साथ साथ जब मिलिट्री है वहां पे तो इसका मतलब ये हो गया कि बहुत सारे लोग जो थोड़ा भी आ, मतलब स्लाइटली कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन में होंगे ना एग्जिस्टिंग पॉलिसी से, उनको भी एक तरह से मतलब है ना शक की निगाह से देखा जाएगा। तो यहाँ पे वही होना शुरू हुआ। जब जापान की जो एग्रेसिव पॉलिसी है, है ना, उसका ऑपोजिशन होना शुरू हो गया, उसको उसको विरोध झेलना पड़, पड़ गया। क्यों? क्योंकि अब जब आप वेस्टर्न आइडियाज अपना ही रहे हो तो वेस्टर्न आइडियाज में सबसे बड़ा कंसेप्ट डेमोक्रेसी का भी है, और डेमोक्रेसी का मतलब है कि लोगों के हाथ में पावर होनी चाहिए, यानी कि जो कॉमन मैन है उसके हाथ में शक्तियां होनी चाहिए। वुमेन्स को लेके अभी तक वोटिंग राइट्स वगैरह नहीं थे जापान में, हालांकि और भी जगह नहीं है, लेकिन <clears throat> फिर भी सिचुएशन जापान में देखोगे तो वो जो पश्चिम कर रहा था उसको इन्होंने अपने हिसाब से इंप्लीमेंट किया है। ऐसा नहीं कि आंखें बंद करके इंप्लीमेंट कर दिया हो और सारी चीज़ें मतलब आइडियल वे में हो। आइडियल वे में नहीं थी कुछ भी, सब कुछ रियलिस्टिक था, आइडियलिस्टिक कुछ नहीं था, है ना। <clears throat> और ये जो रियलिस्ट रियलिज्म है उसकी वो बल्कि एक एक बड़े लेवल पर उसकी आइडियोलॉजी है, ठीक है, और उस आइडियोलॉजी को इंप्लीमेंट किया जा रहा है ताकि और रियलिस्टिक माहौल बनाया जा सके। तो ये जो <clears throat> एग्रेसिव नेशनलिज्म जापान में फैलना शुरू होगा इस समय, इस एग्रेसिव नेशनलिज्म की वजह से जापान में धीरे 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 प्रोटेस्ट मूवमेंट शुरू होंगे, विरोध प्रदर्शन शुरू होंगे, क्लियर है। और इन विरोध प्रदर्शनों का उद्देश्य यही था कि बड़े लेवल पर जापान में डेमोक्रेटिक सेटअप्स एस्टैब्लिश किए जाएं। लोग कहेंगे कि देखो हाँ, फ्रांस में <clears throat> बड़े लेवल पर आ, लोगों को जो है वो राइट्स दिए गए, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी की बात हुई है ना, राइट ऑफ इंडिविजुअल की बात हुई, व्यक्तिगत अधिकारों की बात हुई, तो वो जापान क्यों नहीं इंप्लीमेंट करता है यहां पर, क्लियर है। और बड़ी बात है, अगर ऐसा कर देगा जापान तो फिर शायद इस एग्रेसिव नेशनलिज्म, कॉलोनिज्म, इन सबको जस्टिफाई करना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा ना, इसलिए बड़े पैमाने पर यहां पर उन लोगों को सप्रेस भी किया जाएगा, ध्यान रखिएगा, क्लियर है। <clears throat> ये आवश्यकता थी जापान की। अगर जापान इस समय डेमोक्रेसी को पूरी तरह से सपोर्ट कर देगा या डेमोक्रेसी के फुल कंसेप्ट को, आइडियल्स को फुली इंप्लीमेंट कर देगा, तो उसका कॉलोनियलिज्म जो है और ये जो एग्रेसिव नेशनलिज्म है उसको वो सस्टेन नहीं कर पाएगा। इसलिए जापान में बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था, या मैं कह दूं कि इकोनॉमी को और डेवलप करने, क्लियर है, और अपने कॉलोनियल एम्पायर को बनाने के लिए इस डेमोक्रेटिक इस डेमोक्रेसी के स्प्रेड को या इस डेमोक्रेसी के कंसेप्ट को कर्ब करना पड़ा, ध्यान रखिएगा। और बड़े लेवल पर कर्ब होगा भी, जितने भी लोग यहां पर वॉइस रेज करेंगे ना, उन सारे लोगों को <clears throat> अरेस्ट किया जाएगा, और साथ में ये ऐसा नहीं था कि जो जहां जहां पर कॉलोनीज एस्टैब्लिश हो रही थी ना वहां वहां पर हो, जापान के खुद के देश में भी बड़े लेवल पर डिसेंट्स जो होंगे और जो अपोजिशन में लोग होंगे, अपने अपने कंट्री में भी उसने डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल या डेमोक्रेटिक सेटअप्स को कर्ब किया, और कॉलोनीज में तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पे करेगा ही, क्योंकि कॉलोनीज में अगर कर्ब नहीं करोगे तो फिर वहाँ तो अपने एम्पायर को एस्टैब्लिश करना मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। So this was the Meiji restoration. ये meiji restoration था पूरी तरीके से, और जिस लेवल तक आपके बुक में दिया गया है उससे थोड़ा ऊपर के लेवल पर ही जाकर मैंने इसको टच किया है। बहुत ज़्यादा डिटेल की कहानी जो थी meiji restoration की अगर हम करते तो शायद उसको इस एक वीडियो में भी जितने, ये खुद भी लंबा वीडियो हो गया, लेकिन इसके अलावा हमें और दो तीन वीडियो बनाने पड़ जाते इतनी ही लेंथ के, तो फिर भी आपके सिलेबस से थोड़ा सा ज़्यादा ही मैंने आपको पढ़ाया है इसमें, ताकि आपको meiji restoration पूरी तरीके से समझ में आ जाए, उसके पीछे के रीजन समझ में आ जाए कि क्यों meiji restoration किया गया था। सो, सारे वीडियोस आपके जो है वो प्रॉपरली अवेलेबल हैं। आप सर्च करेंगे www.magnetbrains.com और जैसे ही आप सर्च करेंगे वहाँ पे तो आपको इस तरीके का एक एक टैब दिखेगा। सबसे पहले इस तरीके का एक टैब दिखेगा एग्जैक्टली, जिसमें आपको क्लास जो है दिख रही होंगी क्लास वन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक, जिसमें आप क्लास 11th को जब आप क्लिक करोगे ना तो आपको इस तरीके से बाकायदा फैकल्टी मेंबर के साथ में उनके सब्जेक्ट के साथ में टैब दिखेंगे। और जब आप उसमें जैसे मान लो यहाँ पे क्लास 11 ज्योग्राफी, आप इसको क्लिक करोगे ज्योग्राफी खुलेगा। ऐसे ही आपको क्लास 11th history दिखेगा, जब आप उसको क्लिक करोगे तो वहाँ पे हिस्ट्री खुलेगा और वो कुछ क्लास हिस्ट्री जो है वो इस तरीके से होगा, इस तरह का पेज होगा वो ये। और जब आप इसको क्लिक करोगे तो आप देखोगे कि चैप्टर वाइज वीडियोस आपको दिख रहे होंगे। चैप्टर वाइज वीडियोस जैसा भी 11th में जो अभी आपका सिलेबस है उसके हिसाब से जो आपके चैप्टर्स थे या मैं कहूँ सेक्शंस, थीम्स या टॉपिक्स, सब टॉपिक्स थे, वो हमने सारे वीडियोस के फॉर्म में यहाँ पे रख दिए हैं। जिस भी पर्टिकुलर टॉपिक को आपको वॉच करना है आप जस्ट क्लिक करेंगे उसको, जैसे क्लिक करेंगे वो वीडियो यहाँ पे प्ले होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो देखो ये हमारा एक एफर्ट है ताकि हम आपके उन सारे एफर्ट्स को कम कर सकें जिनकी वजह से आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, आपके रिसोर्सेज वेस्ट हो रहे हैं, और साथ ही आपकी प्रोडक्टिविटी को एनहांस कर सकें हम। ठीक है, तो हमारे एफर्ट में आप पार्टिसिपेट कीजिए। कैसे? वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए, क्योंकि उन्हें भी ऐसे गाइडेंस की रिक्वायरमेंट है, ऐसे चैनल की रिक्वायरमेंट है जो उनकी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से, उनकी ज़रूरतों के हिसाब से, उनकी नीड के हिसाब से काम कर रहा हो और उनको बहुत एक ईजी प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा हो जहाँ से वो बहुत आसानी से सीख सकें। तो बने रहिए magnet brains के साथ। Thank you.